ओके, सो आज से जो है Geography का सफर हम लोग स्टार्ट करते हैं भाई, है ना। कल तो जो है हम लोगों ने ब्रॉड ट्रेंड्स देख लिए, पैरामीटर्स देख लिए कि क्या किस तरह के क्वेश्चन निकल के आ रहे हैं Geography से, क्या ट्रेंड चल रहा है और क्या हम लोगों को बेसिकली आइडिया रखना चाहिए as far as this subject is concern. वो मुझे लग गया पता, अभी आप लोगों को थोड़ा आइडिया हो गया है, ठीक है। वो कल का पीपीटी भी मिल जाएगा आप लोगों को, क्वेश्चन सारा पता चल जाएंगे। वो पीपीटी में आज जो है थोड़ा चेंजेस करके देनी थी मेरे को, तो थोड़ा लेट आई है, बट I guess आप लोगों के पास आ गई है, ठीक है जी। प्रिंट आउट करके उसको अपने पास रख लेना, जो भी स्क्रिबलिंग करनी होगी उस हिसाब से ही करना, ठीक है। At least will make sure कि Geography जो आपका बहुत बढ़िया से चला जाए, एक बारी भूगोल का जो है स्थापना हो जाएगी आपके दिमाग में, तो I feel that आप लोग जो है ज्योग्राफिकली या फिर ओवरऑल अगर आप इस तैयारी को ज्यादा अच्छे से समझ पाओगे, ठीक है। नाउ आज हम लोगों ने बात करनी है Cosmology की। आपका पहला यूनिट बनता है, इन टोटल आपके पास 26 यूनिट हैं जो हम लोगों ने इसके अंदर करने की कोशिश करेंगे। और हम लोग जो है स्टार्ट क्या कर रहे हैं, हम लोग आज जो है फिजिकल Geography के साथ स्टार्ट करने वाले हैं। सो फिजिकल Geography आपका पहला पोर्शन बनता है, फिजिकल वर्ल्ड और इंडियन Geography, ठीक है जी। सो फिजिकल Geography का पहला पार्ट है जो कि Cosmology है। अब ये बेसिकली जो Cosmology है, है ना, जो Cosmology की अगर मैं बात करूं तो ये Geography का हिस्सा नहीं है ऑल टुगेदर, ठीक है। It is not part of geography though, but कहीं ना कहीं Geography, कहीं ना कहीं एस्ट्रोनॉमी, कहीं ना कहीं फिजिक्स, इन सब का मिश्रण आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। बट ओवरऑल जो है कई बारी क्वेश्चन आपको फंस जाते हैं। किस तरह से क्वेश्चन फंस जाएंगे, मीन्स प्लैनेट्स के क्वेश्चन फंस जाएंगे, कॉमेट्स के ऊपर क्वेश्चन फंस जाएंगे, एस्ट्रॉइड्स के ऊपर क्वेश्चन फंस जाते हैं, ठीक है नहीं। तो इस तरह की चीजें जो है हम लोग को कवर करनी है। मेनी अ टाइम्स लाइक Geography में Cosmology कवर करवाई नहीं जाती है, बट I personally feel कि Geography का जो बेस है वो Cosmology से निकल के आया है। बिकॉज कहीं ना कहीं हम लोग Geography में क्या पढ़ते हैं, हम लोग जियो फिजियोग्राफिक फीचर पढ़ रहे हैं। भाई हो जाओ सेटल डाउन फटाफट। जियो फिजियोग्राफिक फीचर पढ़ रहे हैं। जियो फिजियोग्राफिक फीचर मीन्स माउंटेन्स हैं, प्लेट्यूज हैं, प्लेन्स हैं। और बड़े लेवल पे जाओगे और बड़े आयाम पे जाओगे तो क्या हम लोग अर्थ को पढ़ रहे हैं, अर्थ में अलग अलग तरह की जियो फॉर्म्स कैसे बनी है। और बड़े लेवल पे जाओगे तो अपना सोलर सिस्टम देखते हैं, ठीक है जी। क्योंकि ये जियो जो हमारे लैंडफॉर्म्स बने हैं, जो हमारी भू आकृतियां बनी है, वो कहीं ना कहीं जो है हमारा जो भी सोलर सिस्टम है, सौरमंडल है, इसके जो प्लैनेट्स हैं, इनके मूवमेंट के कारण या सन की ग्रेविटेशन के कारण बने हैं, ठीक है जी। सो हमारा मेरा बेसिक एम रहता है कि हम लोग मैक्रो से स्टार्ट करें और माइक्रो की तरफ जाएं। हम लोग जो है पहले Cosmology को समझे, यूनिवर्स को समझे, यूनिवर्स को समझते समझते जो है धीरे धीरे हम लोग अपनी धरती की तरफ बढ़े, ठीक है जी। ये काम हम लोगों ने करना है। तो सबसे पहले आज जो मैं बात करने वाला हूं वो है Cosmology की। सो कॉस्मोस एंड लॉजी, सो ये दो शब्दों का दो शब्दों से बना हुआ है बेसिकली, कॉस्मोस एंड ओलॉजी। ये बेसिकली ग्रीक वर्ड्स है। अब आपको बहुत सारे ग्रीक वर्ड सुनने को मिलेंगे क्योंकि ग्रीक एंड लैटिन लोग जो थे, क्लासिकल ग्रीक, क्लासिकल लैटिन जो सभ्यताएं थी, उन्होंने बहुत सारी इन चीजों के ऊपर काम किया है, अपने सराउंडिंग को देखा है, उनके ऊपर लिखा है, वो सारी चीजें करी है। तो बहुत सारे आपको इस तरह के ग्रीक वर्ड देखने को मिलेंगे। बहरहाल Cosmology जो है it is made up of this Greek word called as cosmos. Cosmos का मतलब क्या होता है? बेसिकली नोन यूनिवर्स। क्या मतलब है? नोन यूनिवर्स मींस जो यूनिवर्स हम लोगों को पता है, ठीक है जी। एंड ओलॉजी का मतलब क्या होता है? Basically it is the study of, ठीक है जी, एक ऑर्गेनाइज्ड स्टडी ऑफ यूनिवर्स। हम लोग यहाँ पे क्या जानते हैं? हम लोग यहाँ पे ब्रह्मांड के बारे में जो है जानने की कोशिश करते हैं। अब ब्रह्मांड से एक बात आती है कि ब्रह्मांड में क्या जानने की कोशिश करते हैं हम लोग, ठीक है जी। अगर मैं बोलता हूं कि ये स्टडी है ब्रह्मांड की, कॉस्मोस की स्टडी है, तो इसमें हम क्या जानने की कोशिश करते हैं? तीन हमारे सवाल हैं जहां पे जिनको हम लोग यहाँ पे आंसर करते हैं। कितने सवाल? तीन सवाल है बेसिकली, ठीक है जी। पहला सवाल, पहला सवाल है कि भाई ये जो ब्रह्मांड है इसकी उत्पत्ति कैसे हुई, how this universe came into being, ठीक है जी। हम लोग कंटेम्पलेट करते हैं ओरिजिन कि भाई ये ब्रह्मांड कैसे बना, ठीक है जी। दूसरा सवाल, बना तो ठीक है, बट बनने के बाद जो है आज की ये जो प्रेजेंट स्टेट हम लोग देख रहे हैं हमारे यूनिवर्स की, हमारे ब्रह्मांड की, वो कैसे निकल के आई, how the present state of our universe came into being. समझ रहे हो बात को? प्रेजेंट स्टेट कैसे निकल के आई, ये हम लोग देखते हैं। और तीसरी चीज जो हम लोग यहाँ पे देखते हैं, third and very most important चीज, कि यूनिवर्स कहाँ पे जा रहा है, किस तरह का इसका जो है एंड होगा। किसी चीज की शुरुआत हुई थी उसका अंत तो होगा, ठीक है जी। तो ये अंत किस तरह का होगा, हमारे ब्रह्मांड का अंत किस तरह से होगा और हम उस अंत में कहाँ पे होंगे, ठीक है कि नहीं। तीन बड़े ही बेसिक सवाल है। अब आपको कुछ सवालों का जवाब तो पता है, कुछ सवालों का जवाब जो है, जो है विज्ञान ने दे दिया है, ठीक है, बट कई सवालों का जवाब अभी भी विज्ञान नहीं दे पाया, तो कौन दे रहा है? वो जो है धर्म देता है, रिलीजन देता है, फिलोसफी देती है, ठीक है नहीं। कई जगह अभी देखो, बेसिकली जो हम Cosmology पढ़ रहे हैं, जो हम Cosmology पढ़ रहे हैं, वो ऐसा नहीं है कि सिर्फ साइंस के थ्रू ही पढ़ी जा सकती है, या ऐसा नहीं है कि सिर्फ धर्म के थ्रू ही पढ़ी जाती है, ठीक है जी। साइंस बेसिकली होता क्या है, इसका मतलब है कि आप किसी चीज को एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहे हो थ्रू लॉजिक एंड रीजन, उसको हम लोग साइंस बोल देते हैं, ठीक है कि नहीं। तो हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हम लोग कॉस्मोस को समझने की कोशिश कर रहे हैं, और इसको समझने के लिए हम लोगों ने क्या किया, इंसान ने अलग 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 तरीके जो है वो अपनाए हैं, ठीक है कि नहीं? पुराने टाइम का इंसान ने क्या किया, पुराने टाइम के इंसान के पास साइंस नहीं थी, लॉजिक रीजन नहीं था ज्यादा, ठीक है जी, हमारे पास साइंटिफिक प्रिंसिपल्स नहीं थे ज्यादा, तो हमने क्या किया, हमने उसे धर्म की आंखों से देखने की कोशिश करी, ठीक है जी। We saw our universe understanding, यही तीन सवालों के जवाब हम लोगों ने किस तरह देने की कोशिश करी, थ्रू our religious understandings, ठीक है जी, रिलीजियस, रिलीजन के कारण या रिलीजन के थ्रू हमने देखने की कोशिश करी, ठीक है नहीं। ऐसा नहीं था रिलीजन जो है कोई ऐसी वैसी चीज थी, रिलीजन उस टाइम का साइंस था, उस टाइम का विज्ञान था रिलीजन, ठीक है नहीं, क्योंकि पढ़े लिखे लोग कहाँ थे, वो रिलीजन के साथ एसोसिएटेड थे, और उन्होंने क्या किया, उन्होंने इस चीज की अंडरस्टैंडिंग बनाई, बट उसे कलर इस तरह से किया गया ताकि उसे भगवान के आसपास में रखा जा सके, ठीक है कि नहीं। तो विज्ञान, उस समय का विज्ञान क्या था, वो था धर्म, और धर्म के तहत जो है हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने ये अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने की कोशिश करी। तो पुराने जो भी हमारे ये क्वेश्चंस थे Cosmology को लेके, वो हमने धर्म से जो है क्या किए, एक्सप्लेन करने की कोशिश करी, और धीरे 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 जब धर्म पीछे रह गया और साइंस आगे आ गई, हम लोगों ने साइंटिफिक प्रिंसिपल्स का इस्तेमाल किया, साइंटिफिक लॉजिक और रीजन का इस्तेमाल किया, एक्सपेरिमेंटेशन का इस्तेमाल किया, और हमने क्या किया, हमने Cosmology की अंडरस्टैंडिंग निकालने की कोशिश करी। कुछ सवालों के जवाब हम लोगों ने दे भी दिए, बट कुछ सालों के, कुछ सवालों के जवाब जो हैं वो अभी भी पेंडिंग पड़े हुए हैं। पेंडिंग मतलब कि भाई अंत कहां होगा, ठीक है कि नहीं, अंत कहां होगा, ये सारी चीजें जो है अभी भी हमारे सवाल ही हैं। कुछ चीजों का जवाब हम लोग दे चुके हैं। बहरहाल बात करते हैं बेसिकली हम लोगों ने किस तरह से इसे समझने की कोशिश करी, पुराने टाइम में क्या अंडरस्टैंडिंग्स हम लोगों ने निकालने की कोशिश करी थी हमारे ब्रह्मांड के बारे में। सोलहवीं सदी की बात करें तो मेसोपोटामियम सिविलाइजेशन या मेसोपोटामियम Cosmology में अर्थ के बारे में जिक्र किया हुआ है कि भाई ये क्या है, एक सर्कुलर डिस्क है। जैसे आप पत्ते के ऊपर पानी की बूंद डाल देते हो, उस तरह से जो है ये कहते हैं अर्थ है, और ये अर्थ जो है क्या है, आसपास एक कॉस्मिक ओशन के आसपास में जो है तैर रही है। इस तरह से इन्होंने बात करी थी, एक फ्लैट सर्कुलर अर्थ के बारे में बात करी, और इन्होंने बोला कि ये क्या कर रही है, ये तैर रही है एक कॉस्मिक, एक कॉस्मिक ओशन के अंदर, ठीक है कि नहीं। उसके बाद और भी हम लोग देखते हैं, बारहवीं सदी की अगर मैं बात करूं तो ऋग्वेद में भी हमने देखा है इसका आ, कहीं ना कहीं मेंशन किया गया है। दसवें जो हमने है इसका नासदीय सूक्त, यहाँ पे जो है बात करिए कि भाई यूनिवर्स का ओरिजिन कैसे हुआ। इन्होंने यहाँ पे बात की है हिरण्यगर्भ की, ठीक है जी, the golden egg, कि भाई एक गर्भ से जो है यूनिवर्स की उत्पत्ति हुई है, ठीक है। ये ब्रह्मा की फिलॉसफी अगर आपने पढ़ी होगी, ब्रह्मा ब्रह्मा, ये सारी चीजें जो है हिरण्यगर्भ के बारे में यहाँ पे बात की गई है, ठीक है कि नहीं। सो आप देख पा रहे हो कि बेसिकली हमने क्या कर रहे हैं, हम लोग रिलीजन से अपनी अंडरस्टैंडिंग्स बनाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है जी। ऋग्वेद में इसके बारे में लिखा है कि भाई जो यूनिवर्स है ये four point something four point three five billion years के लिए बनता है, उसके बाद ये फिर डिस्ट्रॉय हो जाता है और ये फिर बनता है, ठीक है ना, कि विष्णु जो है वो बनाता है, फिर विष्णु क्रिएटर है, वो डिस्ट्रॉयर है, वो हमने फिलोसफी पढ़ी है। ये सारी जो है क्या है, यूनिवर्स की अंडरस्टैंडिंग बताने की कोशिश कर रही है।
Okay, similarly six century BC में बेबीलोनियन Cosmology ने भी जो है अर्थ की थ्योरी के बारे में बात करी है, ठीक है जी। ये लोग भी क्या बोलते हैं, ये लोग भी बोलते हैं बेसिकली अर्थ को सर्कुलर मानते हैं और आसपास जो है ये बोलते हैं एक कॉस्मिक केओस है जिसके बारे में हम समझ सकते हैं, जहां पे तारे, चांद, सूरज, ये सारी चीजें आपको देखने को मिलती हैं, ठीक है कि नहीं। सो हम लोग ओवरऑल जो है क्या बात करते हैं, ओवरऑल हम लोग देख रहे हैं कि हम लोगों ने इस तरह की बहुत सारी जो है फिलोसफीज देखी हुई हैं, ठीक है। एक सेकंड, किसी के मैसेज आए हैं, हाँ जी गाइस क्या बोल रहे हो, ठीक है चलो एनीवेज क्या बात कर रहे थे हम लोग। सो बेसिकली सिक्स सेंचुरी बीसी में हमने क्या किया, बेबीलोनियन फिलोसफी के बारे में, बेबीलोनियन Cosmology के बारे में बात करते हैं हम लोग, ठीक है जी। देन उसके बाद जो है मेन काम यहाँ पे हम लोगों ने कहाँ पे देखा, मेन काम यहाँ पे हम लोगों ने देखा है in the ancient Greek civilizations, ठीक है जी। यहाँ पे जो है क्या आता है, एरिस्टोटलिन या एरिस्टोटल की जो बेसिकली फिलोसफी है, या फिर आपका एरिस्टोटल के बाद जो है प्लेटो, प्लेटो पहले आया उसके बाद एरिस्टोटल आया, इनकी फिलोसफी हम लोगों ने देखी है, ठीक है जी। एक सेकंड तो मेरी पीपीटी क्रैश कर गई है, गिव मी वन सेकेंड, ठीक है। Sixteen century, twelfth century, six century, then fourth century भी आते आते हम लोगों ने क्या किया, हमने प्लेटो, एरिस्टोटल जैसे जो है थिंकर्स के बारे में बात करी और इन्होंने जो है क्या बोला, इन्होंने बेसिकली अर्थ को एक स्टेशनरी सेलेस्टियल बॉडी माना और ये बोला कि ये जो है क्या है, यूनिवर्स के सेंटर में है, this is at the centre of the universe, और बाकी सारी बॉडी जो है वो क्या कर रही हैं, इसके आसपास में रिवॉल्व कर रही हैं, ठीक है कि नहीं। So basically this Plato and Aristotle पहले स्टार्ट हुआ एनेक्सीमेंडर से, एनेक्सीमेंडर के बाद आया प्लेटो के पास, प्लेटो के पास आया एरिस्टोटल से। यहाँ पे क्या बोलते हैं कि अर्थ जो है वो क्या है, वो सेंटर ऑफ द यूनिवर्स है और बाकी सारी चीजें जो है इसके आसपास में, चांद, तारे, सूरज, ये सारी जो है इसके आसपास में क्या कर रहे हैं, रिवॉल्व कर रहे हैं, ठीक है कि नहीं। इसी के साथ एक काउंटर फिलोसफी भी स्टार्ट हुई, दिस वाज कॉल्ड, इसको हम लोगों ने इस, इस फिलोसफी को क्या बोला, ये फिलोसफी बाद में क्या हुई, इसके धीरे धीरे जो है इसने रूप लिया कॉल्ड एज जियोसेंट्रिसिज्म का, ठीक है जी। ये जो थ्योरी थी ये बनी जियोसेंट्रिसिज्म। जियोसेंट्रिसिज्म मतलब कि जो यूनिवर्स का सेंटर है वो क्या चीज है, वो हमारी अर्थ है, हमारा अर्थ जो है यूनिवर्स का सेंटर है और बाकी सारी सेलेस्टियल बॉडीज के आसपास में रिवॉल्व कर रही हैं, ठीक है कि नहीं। ये थ्योरी को जिन्होंने सॉलिडिफाई किया था वो थे ये इंसान, इन्होंने जो है इनका नाम था क्लॉडमी, क्लॉडमियस टॉलमी, एंड सिंपली इन्हें टॉलमी बोलते हैं। टॉलमी जो है इन्होंने एक किताब लिखी, सीरीज ऑफ किताब लिखी कॉल्ड एज एल्मागेस्ट, ठीक है जी। एल्मागेस्ट में ये जो है ये बात करते हैं कि भाई अर्थ जो है वो यूनिवर्स के सेंटर में है और बाकी सारी बॉडी जो है वो इसके आसपास में, जैसे मून हो गया, सन हो गए, वो जो है इसके आसपास पे एक सर्कुलर ऑर्बिट में इसके आसपास में रिवॉल्व कर रहे हैं, ठीक है जी। इन्होंने अर्थ को जो है एक काफी अच्छा जो ब्रेक थ्रू इन्होंने दिया वो था कि इन्होंने अर्थ को एक स्फीयर माना, ठीक है जी, अर्थ को एक स्फीयर माना और इन्होंने बोला, सिंपली इन्होंने अर्थ को स्फीयर क्यों बोला, इन्होंने बोला क्योंकि हम लोग जो है एक टाइम में सिर्फ आधे ही जो है स्टार्स देख पाते हैं। ठीक है जी, आपको जो है आधे टाइम सिर्फ 12 घंटे ही सूरज दिखता है और 12 घंटे सूरज नहीं दिखता। ठीक है, तो मतलब क्या है कि 12 घंटे वो अपने होराइजन से नीचे रहता होगा। ठीक है कि नहीं, अगर एक इंसान यहाँ पे खड़ा है तो अगर ये एक्स स्टार है तो ये 12 घंटे ही स्टार को देख सकता है, उसके बाद 12 घंटे जो है वो स्टार को नहीं देख पाता है। ठीक है, इस आइडिया से उन्होंने बेसिकली ये बताया कि भाई हमारा अर्थ जो है वो स्फेरिकल है, स्फीयर है एक, और आसपास जितनी भी सेलेस्टियल बॉडीज है ये इसके आसपास में रिवॉल्व कर रही हैं। ठीक है कि नहीं। सो ये बेसिकली जो थ्योरी बनी ये थी जियोसेंट्रिक या थ्योरी, या सिंपली इसे हम जियोसेंट्रिसिज्म बोल देते हैं। ठीक है जी, और आप लोग सब लोगों को पता है अभी कि ये थ्योरी क्या है, गलत है, है कि नहीं, गलत है कि नहीं है। सो ये थ्योरी जो है बेसिकली गलत है, बट एक, एक सौ चालीस एडी में जो है ये थ्योरी दी गई थी और अगले 1400 सालों तक इस थ्योरी को सच माना गया। ठीक है कि नहीं, क्यों, क्यों इसे सच माना गया, बिकॉज ये चर्च के जो फिलॉसफी थी उसके साथ बहुत ज्यादा मेल खाती थी। ठीक है, उस टाइम पे क्या था, उस टाइम पे यूरोप में बेसिकली क्रिश्चियनिटी का राज जो है वो धीरे धीरे स्थापित हो रहा था और क्रिश्चियनिटी जो है अपने पैर पसार रही थी। और आपको पता है क्रिश्चियनिटी के बेसिक टेनेट्स क्या बोलते हैं, वो बोलते हैं कि भगवान ने जो है क्या बनाया, धरती बनाई और एडम और ईव को एक गार्डन बनाया और एडम और ईव को उसके ऊपर छोड़ दिया। ठीक है ना, स्टोरी सबने सुनी हुई है। ठीक है, फिर ईव बोलती है कि भाई वो एप्पल खाना है, फिर एडम एप्पल लेके आता है, हैप्पी बर्थडे हो जाता है, दोनों को शराब मिलता है कि अब क्या करोगे, स्वेट ऑफ द ब्रो से जो है अपना जीवन व्यतीत करोगे, धरती पे भेज देते हैं। ठीक है जी, सो ये बेसिकली इस तरह की स्टोरी जो कि क्रिश्चियनिटी ने अपने आसपास में बुनी, ये क्या बताती थी, ये बताती थी कि अर्थ जो है वो, वो क्या है, वो यूनिवर्स के सेंटर में है। भगवान ने अर्थ बनाई किसके लिए, इंसान के लिए, तो अर्थ जो है वो सेंटर पे है। और इसकी थ्योरी, टॉलमी की थ्योरी जो है इसके साथ बहुत ज्यादा रिसेंबल करती थी। तो चर्च ने क्या किया, चर्च ने इसे अपनी ऑफिशियल थ्योरी बनाया और इवेंचुअली अगले 1400 साल तक यही थ्योरी जो है पूरे यूरोप में डोमिनेट करी। ठीक है कि नहीं। बट जैसे हम लोग देखते हैं भाई कि जो भी थ्योरी होता है, जो भी हम लोग आइडिया देते हैं उसका एंटी आइडिया निकलता है, जो भी हम लोग थ्योरी देते हैं उसकी एक एंटी थ्योरी निकलती है, निकलती कि नहीं। ऑब्वियस ही बात है, अगर मैं आपको कोई एक व्यू पॉइंट बोलूंगा आपका उसी टाइम दूसरा व्यू पॉइंट बन जाएगा, चार पांच लोग लेके बैठेंगे वो व्यू पॉइंट। इसी तरह से जो इस जियोसेंट्रिक थ्योरी है इसका एक एंटी पॉइंट निकला, that was heliocentric theory, heliocentricism. ठीक है जी, ये थ्योरी बेसिकली क्या बोलती थी, ये थ्योरी बोलती थी कि it is not the earth which is the centre of the universe. धरती जो है वो ब्रह्मांड का केंद्र, ब्रह्मांड का सेंटर नहीं है, it is basically the sun. ठीक है, ये इन्होंने अपने जो प्रिमिटिव टेक्स्ट है उसके अंदर क्या लिखा था, हर्थ के बारे में बात करते, एक भट्टी के बारे में बात करते, कहते कि हमारा जो भी पूरा ब्रह्मांड है वो एक भट्टी के आसपास केंद्रित है और वो उसके आसपास में चक्कर लगा रहा है। तो भाई भट्टी, what do you mean by that, it is basically sun.
ठीक है जी, ये कहां पे स्टार्ट हुई? पाइथागोरस, आपने एक थिंकर के बारे में सुना होगा, पाइथागोरस, ये भी एंशिएंट ग्रीक थिंकर थे। इनके एक डिसिपल थे फाइलालियोस, इनके आगे फर्दर डिसिपल्स ने इन थ्योरी को स्ट्रॉन्ग किया। ठीक है जी, एरिस्टार्कस थे सैमोस के, इन्होंने जो है इसको स्ट्रेंथन किया था। नाम से ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं जस्ट आपको एक स्टोरी सुना रहा हूं, आज भी हम थोड़ा स्टोरी वाला ही काम कर रहे हैं। ठीक है जी, सो एरिस्टार्कस ने जो है बेसिकली क्या किया, इस हेलियोसेंट्रिक थ्योरी को स्ट्रेंथन किया। ये बोलते थे कि हमारी जो भी यूनिवर्स है वो एक अर्थ के आसपास में, गर्म भट्टी के आसपास में घूम रहा है। ठीक है कि नहीं, गर्म भट्टी के आसपास में घूम रहा है। और आप आश्चर्यचकित होंगे कि बाद में जो है आर्यभट्ट आर्यभट्टा ने जो है हमारे जो थिंकर थे आर्यभट्टा ने आर्यभट्टिका एक किताब लिखी जिसमें जो है इस चीज का वर्णन किया गया है। इन्होंने बोला है कि जो प्लैनेट्स हैं वो क्या कर रहे हैं, वो घूम रहे हैं सर्कुलर ऑर्बिट्स में। ठीक है जी, सर्कुलर ऑर्बिट्स में घूम रहे हैं, बट यहाँ पे जो है हम लोगों को क्लैरिफाई नहीं हुआ है कि वो अर्थ के आसपास में घूम रहे हैं या सन के आसपास में घूम रहे हैं। माना जाता है कि उन्होंने बोला था कि सन के आसपास में घूम रहे हैं, सूरज के आसपास में घूम रहे हैं, और ये भी जो है हीलियोसेंट्रिक ब्रांड के जो है हम लोग थिंकर को मानते हैं। ठीक है, एनीवेज, सो मेरे कहने का मतलब है कि ये एक हीलियोसेंट्रिक थ्योरी बनी और एक जियोसेंट्रिक थ्योरी बनी ताकि हम लोग अपने यूनिवर्स की अंडरस्टैंडिंग कर सके, हमने अपने ब्रह्मांड की अंडरस्टैंडिंग कर सके, क्योंकि उस टाइम पे इंसान को बस यही लगता था कि भाई ये चार पांच चीजें जो हमें दिख रही है यही ब्रह्मांड। ठीक है कि नहीं। धीरे धीरे क्या हुआ, ये हीलियोसेंट्रिक थ्योरी जो है वो खत्म हो गई या उसको जो है दबा दिया गया। इसके टेक्स्ट जो है, जो जो हम लोगों ने किताबें लिखी वो टेक्स्ट जो है कहाँ पे रख दिए, लाइब्रेरी के अंदर रख दिए, और मेन जो थ्योरी निकल के आई वो जियोसेंट्रिक थ्योरी थी। ठीक है जी, इवेंचुअली इसके बाद क्या हुआ, यूरोप में डार्क एजेस आ गई। There something called as dark age. Dark age में क्या हुआ, धर्म का जो है वो बोलबाला था, कोई भी जो है इस तरह की नई सोच या नए लॉजिक या नए रीजन को जो है वो नहीं मानता था। ठीक है कि नहीं, जैसे हम लोग एटीन सेंचुरी में था, जो धर्म बोलता था वो करते थे। आज हम धर्म को क्वेश्चन करते हैं, आज हम जो है चीजों को क्वेश्चन करते हैं, लॉजिक और रैशनैलिटी लगाते हैं। ठीक है जी, पर उस टाइम पे क्या था कि हम लोग लॉजिक और रैशनैलिटी को क्वेश्चन नहीं कर रहे या उससे क्वेश्चन नहीं करते थे, धर्म का बोलबाला था। इसे हम लोग डार्क एजेस कहते हैं यूरोप में। यूरोप में आई डार्क एजेस, ठीक है जी, और डार्क एजेस के बाद यूरोप में आया फिर रेनेसां। ठीक है जी, अब रेनेसां के अंदर डीप में नहीं जाएंगे, वो हम आपको वर्ल्ड हिस्ट्री में पढ़ाएंगे। रेनेसां में बेसिकली क्या हुआ कि जो उस टाइम के थिंकर्स थे, बारहवीं तेरहवीं सदी के जो थिंकर थे, उन्होंने क्या किया, वो दोबारा अपने ग्रीक और जो लैटिन टेक्स्ट लिखे हुए थे इस टाइम के, हजार साल पुराने जो लैटिन टेक्स्ट या ग्रीक टेक्स्ट लिखे थे, उनको जो है उन्होंने दोबारा निकाला। ठीक है जी, उनको दोबारा निकाला और उनको जो है क्या किया, इन थ्योरीज को दोबारा से बाहर निकाला गया और वहां से निकली ये हेलियोसेंट्रिक थ्योरी। ठीक है जी, ये हेलियोसेंट्रिक थ्योरी को लेके आने वाले थे ये इंसान, इनका नाम था कॉपरनिकस। कॉपरनिकस ने क्या किया, इन्होंने जो है पुराने एंशिएंट टेक्स्ट पढ़े, ठीक है, जहां पे हेलियोसेंट्रिक थ्योरी के बारे में बात किया हुआ था, और इन्होंने एक किताब लिखी कॉल्ड एज डे रेवोल्यूशनबस ऑर्बियम कलिसियम।
इस किताब के अंदर इन्होंने जिक्र किया है कि नहीं भाई, it is not the earth which is the centre of the universe, but जो सन है वो सेंटर ऑफ द यूनिवर्स है और आसपास जो भी प्लैनेट्स हैं वो एक सर्कुलर पाथ में सन के आसपास में चक्कर लगा रहे हैं, which includes our earth and our moon. तो बेसिकली इनकी थ्योरी भी गलत थी, but it was a progressive theory, ठीक है, कहीं ना कहीं क्या थी, प्रोग्रेसिव थी। उन्होंने देखा कि भाई ये चीज जो है, हम लोगों ने देखा मतलब कि ये कंपैरेटिवली सही जा रहे हैं as compare to geocentric theory, ठीक है कि नहीं। बट हुआ क्या, उस टाइम पे चर्च जो है वो बहुत ही ज्यादा क्या था, इन आइडियाज को लेके इनके खिलाफ था, ठीक है। ये चर्च ने जो है क्रैकडाउन स्टार्ट किया था कि भाई इस जैसे थिंकर जो कि हमारी फिलोसफी को गलत बताते हैं, इन लोगों को हम लोगों को नहीं छोड़ना है, ठीक है। एनीवेज, जो आपके कॉपरनिकस थे, जब उन्होंने ये किताब लिखी, जब तक वो किताब फेमस हुई तब तक ये अपने डेथ बेड पे थे, मरने वाले थे, ठीक है जी। आधा जो है वही एक टांग केले के छिलके पे, एक टांग कबर पे टाइप, तो उस तरह से थे, मरने वाले थे। एंड इनकी किताब ज्यादा फेमस हुई नहीं उस टाइम पे, और चर्च ने बोला कि ये मर रहा है तो इसको अब क्या सजा देनी है। इवेंचुअली ही डाइड, बट इसकी किताब जो है और बहुत अच्छे हाथों में गई। एक बहुत अच्छे हाथ जिसके पास ये किताब गई, ही वॉज गैलीलियो, ठीक है जी, इस इंसान के पास, his name was Galileo Galilei, ठीक है जी। गैलीलियो ने क्या किया बेसिकली, गैलीलियो ने इस किताब को पढ़ा और उसे लगा कि कॉपरनिकस जो है वो बिल्कुल सही बात कर रहा है, ठीक है कि नहीं। कॉपरनिकस बिल्कुल सही बात कर रहा है कि जो सन है वो सेंटर में है, नॉट दी अर्थ, ठीक है। और इसने क्या किया, इसने जियोसेंट्रिसिज्म के ऊपर जो है इसका क्रिटिसिज्म लिखना स्टार्ट कर दिया और हेलियोसेंट्रिसिज्म को प्रमोट करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है जी। अब चर्च को समझ में आ गया था, अब बहुत हो गया कि भाई अब जो है इस चीज को क्या करना है अपने को, इस चीज को हम लोगों को किसी ना किसी तरह रोकने की कोशिश करनी है। सो इवेंचुअली क्या हुआ, गैलीलियो को बोला गया कि आप जो है इसके ऊपर ना लिखो, ठीक है, आप जो है हेलियोसेंट्रिज्म को प्रमोट ना करो, अगर करोगे तो आपको जो है सजा मिली जाए, सजा दी जाएगी। तो इस टाइम पे क्या होता था, चर्च जो है बेसिकली क्या करता था, चर्च जो है वो बड़ी ही क्रूअल फॉर्म ऑफ पनिशमेंट देता था, ठीक है जी। अगर चर्च के ऊपर चर्च चार्ज लगाता था हेरिसे के, हेरिसे के चार्ज मींस जो है अगर जो धर्म का जो है अवहेलना करना, इसका जो है चार्ज लगाते थे और बड़ी बुरी लेवल की पनिशमेंट देते थे, जिंदा जला देना एग्जाम्पल, ठीक है जी। इंसान को खड़ा करते थे, लकड़ी में बांधते थे, नीचे लकड़ी लगा देते, आग लगा देते, है ना। रिहाना गाना सुना ना, just gonna stand there and watch me burn, तो वो वाला टाइप, तो आग लगा देते। इससे भी और क्रूअल पनिशमेंट देते थे। क्या करते थे, एक चारों हाथ पांव बांधते थे रस्सी से और चारों तरफ जो है घोड़े बांध देते थे, फिर घोड़ों को लीश मारते थे और घोड़ा भागता था और फिर वो हाथ पांव खींचते थे, ठीक है जी। इस तरह की क्रूल पनिशमेंट देके मौत दी जाती थी। सो उस टाइम पे गैलीलियो को बोला गया कि बंद हो जा, नहीं तो ये तेरे पे जो है हेरिसे के चार्ज लगाएंगे।
ठीक है कि नहीं? तो इवेंचुअली गैलीलियो ने उस टाइम बंद कर दिया, बट गैलीलियो के अंदर का जो इंसान है या साइंटिस्ट है वो मरा नहीं था। He is, he is one of the great person. आगे बताऊंगा अभी। इन्होंने एक किताब लिखी called as the dialogue concerning two chief world systems. तो दो चीफ वर्ल्ड सिस्टम, यहाँ पे क्या बात हो रही है? एक हो रही है जियोसेंट्रिक, एक हो रही है हेलियोसेंट्रिक। ठीक है जी। तो यहाँ पे इन्होंने बड़े सटल तरीके से क्या किया है, बेइज्जती करी है कि जियोसेंट्रिक थ्योरी बेवकूफों की थ्योरी है और हेलियोसेंट्रिक थ्योरी जो है वो सही है। ठीक है, मैटर ऑफ फैक्ट जिसको मिलते थे वो ये बोलते थे कि चर्च तो बेवकूफ वाले हैं, ये लोग ऐसी बात कर रहे हैं, बकवास कर रहे हैं। ठीक है जी, हेलियोसेंट्रिक थ्योरी जो है वो सही थ्योरी। और चर्च ने अब फाइनली क्या किया, इनके ऊपर एक इनक्विजिशन काउंसिल बिठाई। ठीक है, inquisition council is like a court, जहां पे जो है हाँ बेसिकली एक गैलीलियो के ऊपर जो है मुकदमा चलाया गया और वहां पे इन्हें बोला गया, इनके ऊपर हेरेसी के चार्ज लगाए गए। अब जो है गैलीलियो को पता चल गया कि अब फंस गए हैं एंड इवेंचुअली मौत जो है आगे पक्की है। तब जो है गैलीलियो को मौका दिया गया था कि क्योंकि वो एक बहुत बड़े साइंटिस्ट थे तो उन्हें मौका दिया गया कि या तो अपने जो बातें जो है वो वापस ले लो या जो है मौत देखो। तो गैलीलियो ने क्या बोला, कह रहा नहीं मैं पागल था, मैं तो ऐसे ही बोल रहा था, जियोसेंट्रिक थ्योरी वो बहुत बढ़िया है। ठीक है जी, eventually he came out and he said that geocentric theory is the right theory. But eventually इस इनक्विजिशन काउंसिल में क्या हुआ, इनको सजा दी गई, दो तीन चीजों की सजा दी गई थी। पहली चीज थी कि इनसे इनका एक बहुत इंपॉर्टेंट इक्विपमेंट जो है वो छीन लिया गया था। ठीक है जी, उन्नीस सौ, सॉरी, सोलह सौ नौ के आसपास में एक यंत्र डिस्कवर हुआ जिससे कि गैलीलियो ने कॉपरनिकस की ऑब्जर्वेशंस को प्रूव करके दिखाया था। ये था टेलीस्कोप। ठीक है जी, इस टाइम पे इन्होंने टेलीस्कोप नहीं डिस्कवर किया, टेलीस्कोप जो है वो वॉर के लिए डिस्कवर हुआ था। हम लोग जनरली नई चीजें वॉर के लिए डिस्कवर करते हैं, टेलीस्कोप जो है वो वॉर के लिए डिस्कवर हुआ था, देखने, ताक झांक करने के लिए कि भाई दुश्मन की आर्मी क्या कर रही या पड़ोसी क्या कर रहा टाइप है ना, तो <laughs> इस चीज के लिए डिस्कवर किया गया था। बट इसको आसमान की तरफ घुमाने वाले सबसे पहले व्यक्ति कौन थे, वो थे गैलीलियो। गैलीलियो ने क्या किया, आसमान की तरफ घुमाया और जो उन्होंने देखा वो सारी की सारी चीजें जो है कॉपरनिकस की थ्योरी के साथ मेल खा रही थी। इन्होंने जो है जुपिटर के मून्स देखे, जुपिटर तक जो है टेलीस्कोप देख पा रहे थे, तो वहां पे इन्होंने क्या देखे, जुपिटर के मून्स देखे, चार मून्स को देखा था। उन्होंने देखा कि ये जुपिटर के मून्स जो है वो तो जुपिटर के आसपास में चक्कर लगा रहे हैं और स-, और बेसिकली उसके आसपास नहीं, धरती के आसपास चक्कर लगा रहे हैं, जुपिटर के आसपास में चक्कर लगा रहे हैं। ठीक है जी, इन्होंने वीनस के फेज देखे, इन्होंने मून के फेज देखे, ये सब चीजें जो है प्रूफ कर रही थी कि जो जियोसेंट्रिक थ्योरी है वो खराब थी। ठीक है जी, बहरहाल जो इनक्विजिशन काउंसिल है वहां पे बैठे उन्हें पता था कि ये जो टेलीस्कोप है इसके पास ये बहुत खतरनाक यंत्र है, ये बार-बार जो है कोई ना कोई इस तरह की डिस्कवरी करके लेके आएंगे, तो इनको सजा दी गई। ती दो चीजें बोली गई। पहली बात इन्हें बोली गई कि ये जो है कभी अपने घर से बाहर नहीं निकल सकते, ठीक है, तो इनको जो है अगली पूरी जन्म के लिए या पूरे उसके अपने बची हुई जिंदगी के लिए क्या किया, नजर बंद कर दिया था। He was suppose to live in his home only. Second, he was not to be using the telescope. Telescope जो है उसको यूज नहीं कर सकते थे अब। एंड इवेंचुअली सारी मतलब ऑलमोस्ट आधे पागल हो चुके थे, घर पे रहते थे सारा दिन जो है ऐसे घूमते थे एंड टेलीस्कोप यूज नहीं कर सकते थे। ठीक है जी, बट वो होता है ना कि भाई एक साइंटिस्ट जो है वो साइंटिस्ट ही रहता है, नो मैटर उससे इक्विपमेंट छीन ले जाए। इवेंचुअली इन्होंने क्या किया, अपना ध्यान जो है कहीं और लगाया। इन्होंने जो है मैकेनिक्स में लगाया, इन्होंने जो है लॉ ऑफ मोशन लेके आए, not law of motion, basically law of जो आपका टू डायमेंशनल मोशन है, इनके ऊपर इन्होंने काम किया। That's why is also called as father of modern physics, father of modern science and father of scientific method also. ठीक है जी, जो टू टू डी में जो आपका स्पीड, वेलोसिटी, टाइम, जो हम डिस्टेंस, जो मोशन की बात करते हैं, मोशन के जितने भी आ, या फिर हम लोग मैकेनिक्स देखते हैं तो मैकेनिक्स के बहुत सारे लॉज इन्होंने डिस्कवर किए। ठीक है कि नहीं। बहरहाल मेरे कहने का मतलब है कि क्या हुआ कि यहाँ पे हम लोगों ने देखा कि इन्होंने हेलियोसेंट्रिक थ्योरी को जो है वो बोला कि this is the right theory. ठीक है, उसके बाद आए ये महानुभाव, इनका नाम था जोहानस केपलर। ठीक है, अब देखो धीरे धीरे आपको जो है जो कॉस्मोलॉजिकल अंडरस्टैंडिंग है वो कहां से कहां जा रही है, वो रिलीजन से निकल के कहां पे जा रही है, साइंस की तरफ को जा रही है। ठीक है जी, अब आए केपलर, जोहानस केपलर, ये जो है एक फिजिसिस्ट भी थे, मैथमेटिशियन भी थे, और ही वाज the person जिसने एस्ट्रोनॉमी की शादी जो है मैथमेटिक्स और फिजिक्स से करवाई। ठीक है, he was the person who could observe things and find out their mathematical and physical equations. ठीक है कि नहीं। और इन्होंने बोला कि इवन कोपरनिकस भी गलत था। ठीक है, इन्होंने बोला कि कोई भी जो प्लैनेट है वो सन के आसपास में रिवॉल्व कर रहा है, बट वो सर्कुलर ऑर्बिट में नहीं होगा, वो इलिप्टिकल ऑर्बिट में होगा। ठीक है जी, which was famously called as the Kepler laws of planetary motion. इन्होंने जो है ये लॉज दिए, Kepler laws of planetary motion, जहां पे इन्होंने बोला कि जो प्लैनेट है वो इलिप्टिकल पाथ में जो है सन के आसपास में रिवॉल्व करेंगे। प्लस इन्होंने ये भी बोला, दूसरी चीज इन्होंने बोला कि सन जो है वो यूनिवर्स का सेंटर नहीं है। सन जो है वो यूनिवर्स का सेंटर नहीं है, सन जो है वो बेसिकली सिर्फ हमारे सोलर सिस्टम का सेंटर है। कुछ जो है प्लेनेट इसके आसपास में घूम रहे हैं, इसके अलावा जो है बाकी यूनिवर्स में और बहुत कुछ है, बट उस टाइम तक उतने स्ट्रांग हमारे पास टेलीस्कोप नहीं थे कि हम देख सके और क्या। ठीक है कि नहीं। तो यहां से जो है धीरे धीरे हमारी जो आपकी प्रेजेंट अंडरस्टैंडिंग है वो निकल के आने लगी। ठीक है जी, केपलर के केपलर को जो मैथमेटिकल फॉर्मूला, केपलर के लॉज का जो मैथमेटिकल फॉर्मूला वो किसने दिया, सर आइजैक न्यूटन ने दिया। ठीक है, न्यूटन ने जो है इसके मैथमेटिकल प्रूफ लेके आया एंड विच इवेंचुअली प्रूफ कि केपलर बिल्कुल सही बोल रहा था।
ठीक है जी, इस टाइम तक चर्च का जो है दबदबा वो कम हो गया था, बहुत सारे लोग चर्च से बाहर निकलना चाहते थे और पूरे जो है यूरोप में प्रोटेस्टेंट लहर दौड़ रखी थी। धीरे धीरे क्या हुआ, इसकी थ्योरी को जो है वैलिडेट कर दिया गया ताकि चर्च को, उसकी पावर को कम किया जा सके। ठीक है जी, फाइनली क्या हुआ, और लोग आए जैसे कि फ्रेडरिक विलियम हर्शेल, 1805 में इन्होंने बोल दिया कि सोलर सिस्टम जो है ये एक छोटा सिस्टम है और बहुत बड़े सिस्टम का। ठीक है, it is part of a bigger system जिसको आज की डेट में हम लोग गैलेक्सी बोलते हैं, बट उस टाइम पे इसका नाम गैलेक्सी नहीं दिया गया था। ठीक है, इन्होंने बोला कि एक नेब्यूले है, नेब्यूले का सिस्टम है। नेब्यूले इज, नेब्यूले का बेसिक मतलब होता है something which is there but which can not be explain, वो चीज जो वहां पे है बट जिसको हम एक्सप्लेन नहीं कर सकते। तो ये जो है इन्होंने बोला कि सोलर सिस्टम जस्ट एक पार्ट एक बड़े सिस्टम का। ठीक है जी, इस टाइम पे गैलेक्सी बोलना चाहते थे बट उस टाइम पे हम लोगों ने क्या बोला, नेबुले बोला। ठीक है जी, फाइनली उसके बाद क्या हुआ, इनके बाद हर्षिल के बाद, हाँ हर्षिल ने एक और इंपॉर्टेंट काम किया था, इसके टाइम तक जो है और ज्यादा स्ट्रॉन्ग टेलीस्कोप बने और हम लोग जुपिटर के आगे सैटर्न को देख पा रहे थे, इवन उसके आगे भी प्लैनेट्स को हम लोग देख पाए। ठीक है जी, he was the person who discovered Uranus. ठीक है जी, यूरेनस को डिस्कवर करने वाले ये व्यक्ति थे, ब्रिटिश एस्ट्रोनॉमर थे। ठीक है जी, इवेंचुअली आया ये इंसान और इसने जो है अगेन कंप्लीटली जो हमारी यूनिवर्स की अंडरस्टैंडिंग थी उसको चेंज कर दिया। ठीक है जी, his name was Edwin Hubble. ठीक है, सुना है हबल का नाम सुना है, हबल टेलीस्कोप सुना होगा। ठीक है जी, नासा ने ऊपर हबल टेलीस्कोप डाल रखा है। क्या करते हैं हम लोग वहां पे, हम लोग बेसिकली सेम चीज ढूंढ रहे हैं वहां पे जो इन्होंने ढूंढी, गैलेक्सीज को ढूंढ रहे हैं हम लोग। ठीक है, दूर दराज के गैलेक्सीज को हम लोग पॉइंट आउट करते हैं, प्लैनेट्स को हम लोग पॉइंट आउट करते हैं हबल टेलीस्कोप से। ठीक है नहीं, तो एडविन हबल आए। एडविन हबल ने क्या बोला, एडविन हबल ने जो है बोला कि there is no doubt galaxy, हम लोग जो है क्या है, हम लोग यूनिवर्स का एक बहुत छोटा हिस्सा है, हम लोग जो है यूनिवर्स का एक बहुत छोटा हिस्सा है, एक गैलेक्सी का पार्ट है और यूनिवर्स में बहुत सारी गैलेक्सीज हैं। ठीक है कि नहीं, कि यूनिवर्स जो है वो सिर्फ हमारे से नहीं बना हुआ, हमारे सोलर सिस्टम से बना हुआ, हमारा सोलर सिस्टम जो है एक गैलेक्सी का हिस्सा है और हमारे यूनिवर्स में ऐसी बहुत सारी गैलेक्सीज हैं, ये बोलते हैं। ठीक है जी, ये यहीं पे नहीं बोल खत्म हुई, इन्होंने ये भी बोला कि गैलेक्सी जो है, ये जो सारी गैलेक्सीज हैं जिसमें से किसी एक गैलेक्सी का हिस्सा हम भी हैं, ये एक दूसरे से क्या हो रही हैं, दूर जा रही हैं। ठीक है कि नहीं, ये बोला इन्होंने कि गैलेक्सी जो है वो दूर जा रही है। नाइनटीन ट्वेंटीज के किसी एक वियना पता कोई कन्वेंशन थी, वहां पे इन्होंने अपना एक बड़ा फेमस एक्सपेरिमेंट किया था, this was called as expanding balloon experiment, जहां पे इन्होंने जो है वो बलून के ऊपर जो है इस तरह से गैलेक्सी बना के दिखाया, जैसे जैसे बलून को फैलाते रहे इन्होंने क्या देखा, गैलेक्सी जो है एक दूसरे से दूर जा रही है। सो व्हाट ही सेड कि जैसे जैसे ये दूर जा रही हैं उतनी ही तेजी से ये और दूर जा रही हैं। ठीक है कि नहीं, जैसे जैसे दूर जा रही हैं उतनी ही तेजी से दूर जा रही हैं, मींस जो जितनी दूर है वो उतनी तेजी से दूर जा रहा है।
ठीक है ना। जो रिसेस करने की वेलोसिटी है, मीन्स जो दूर जाने की तेजी है, वो जो जितना दूर है वो उतनी ही तेजी से दूर जा रहा है, ठीक है कि नहीं। सो ये बेसिकली हबल के साथ साथ एक और व्यक्ति ने इसके बारे में बात की थी जिनका नाम था जॉर्ज लेमेट्रे, ठीक है, जॉर्ज लेमेट्रे, इन्होंने भी यही बात करी थी। जॉर्ज लेमेट्रे और हबल ने ये बात करी थी, सिंस इनको तभी इस लॉ को हम लोग George sorry Lemaitre Hubble Lemaitre law बोलते हैं, ठीक है जी। लेमेट्रे ने थोड़ा दूसरी तरीके से सोचा, इसने बोला कि अगर हबल बोल रहा है कि अगर ये गैलेक्सीज एक दूसरे से दूर जा रही हैं तो कभी ना कभी जो है एक दूसरे के पास रही होंगी, अगर हम टाइम को रिवाइंड कर दें तो क्या होंगी, ये एक दूसरे के पास जा रही हैं, ठीक है जी। ये इतनी पास जा रही हैं, इतनी पास आएंगी कि कहीं ना कहीं हम लोगों को यूनिवर्स का जो ओरिजिन है वो इससे पता चल सकता है, ठीक है कि नहीं। तब जो है लेमेट्रे ने यहाँ पे एक थ्योरी बताई थी, this was called as big bang theory, ठीक है जी। लेमेट्रे बोलते हैं कि भाई सम 13.8 बिलियन साल पहले, ठीक है जी, 13.8 बिलियन साल पहले जितना भी यूनिवर्स हम लोग देख रहे हैं वो एक बिंदु के आकार के या बिंदु के आकार में जो है कंसंट्रेटेड था, ठीक है जी। इट वाज वेरी स्मॉल, एक डॉट पे जो है कंसंट्रेटेड था और इतने ज्यादा इकट्ठा होने के कारण जो है हीट और प्रेशर बना। इस हीट और प्रेशर के कारण जो है क्या हुआ, यूनिवर्स जो है या फिर ये डॉट एक्सपेंडेड, इट एक्सप्लोडेड, ठीक है जी। ये क्या किया, ये एक्सप्लोड किया in the form of a big bang, ठीक है जी। ये बिग बैंग हुआ और इस बिग बैंग के साथ जो है क्या हुआ, यूनिवर्स की उत्पत्ति हुई, ठीक है जी। ये सिंगल डॉट से क्या हुआ, यूनिवर्स जो है it came into being from the single dot. इस इस पॉइंट को क्या कहते हैं हम लोग, बिग बैंग बोलते हैं। यहां से जो है धीरे धीरे क्या हुआ, कुछ सेकंड, कुछ माइक्रो सेकंड में जो है पहले आपके आ, आपके जो भी आ, आ, अपना क्या कहते हैं इनको, प्रोटॉन्स, जो भी मतलब प्रोटॉन्स न्यूट्रॉन्स होते हैं, या इससे भी नीचे जो है न्यूक्लियॉन्स, बेसिकली पहले जो है आपके न्यूक्लियॉन्स बने, पहले आपके जो है सब एटॉमिक पार्टिकल्स बने और धीरे धीरे जो है सब एटॉमिक पार्टिकल जो है इकट्ठे होके हाइड्रोजन बनी, हाइड्रोजन बनने के बाद पहले सितारे बने, स्टार्स बने, स्टार्स बनने के बाद जो है इकट्ठे होके पहली गैलेक्सीज बनी और इस तरह से जो है ये गैलेक्सीज आप जो है यूनिवर्स में आपको देखने को मिलती हैं, ठीक है जी। सो पहला क्वेश्चन हमने Cosmology में क्या लिया था, What was the first question that we were trying to understand? That was कि what is the origin of universe? So origin of universe जो है हम लोगों ने क्या लगाया, origin of universe हमने देखा कि भाई मेटाफिजिकल भी है, ठीक है जी। हम लोग अपनी उसमें बोल रहे हैं, अपनी फिलोसफी में बोलते हैं, वेदों में बोल रहे हैं कि भाई चार पॉइंट समथिंग बिलियन साल बनता है, फिर खत्म हो जाता है, फिर बनता है, फिर खत्म हो जाता है। यहाँ पे जो है क्या बोला गया, साइंस क्या बोल रही है कि भाई बिग बैंग हुआ था, ठीक है जी। सारा यूनिवर्स जो है एक डॉट पे कंसंट्रेटेड था, धीरे धीरे जब ये एक्सपैंड हुआ, एक्सप्लोड किया, एक्सपैंड किया और हमारा यूनिवर्स जो है वो इस प्रकार से आज बना है, ठीक है जी, सम 13.8 बिलियन ईयर्स, कई कई जगह में 14 भी लिखा हुआ है, तो 13.6, 13.8, 14 ये ऐसे चलता रहता है। ठीक है जी, अंडरस्टैंड। अगर यहाँ पे जो है बोला गया भाई साइंस किस चीज पे काम करती है, साइंस काम करती है प्रूफ के ऊपर, है कि नहीं, कि भाई प्रूफ क्या है, आप ये बोल रहे हो प्रूफ क्या है, तो बेसिकली जो है इनसे प्रूफ मांगा गया कि भाई क्यों, कैसे, ये किस तरह से हो रहा है। ठीक है, तो दो तीन चीजें इन्होंने यहाँ पे आंसर करी। सबसे पहले जो चीज थी यहाँ पे जो आंसर की गई वो था एविडेंस, कि भाई क्या एविडेंस हो रहा है बिग बैंग का, वो दिया गया। सबसे पहला एविडेंस क्या था, वो था रेड शिफ्ट। हमने देखा कि जो दूर से दूर वाली गैलेक्सीज थी, दूर से दूर वाली मीन जो जितनी दूर थी गैलेक्सी, उसके उससे जो रोशनी आ रही थी वो जो है रेड कलर के स्पेक्ट्रम में गिर रही थी। ठीक है कि नहीं, पता है यहाँ पे भाई लाइट का फंडा पता है ना अपने को, लाइट जो है वो क्या होती है, हम लोग जो विजिबल लाइट होती है क्या होती है, विबग्योर होती है ना, विबग्योर होती है। ठीक है, so least wavelength maximum wavelength. ठीक है, जितना ज्यादा वेवलेंथ होगा क्या होगा, उतना ही कम डिस्पर्सल होगा, उतना ही लाइट कम डिस्पर्स होगी। ठीक है कि नहीं। सो जो जितना दूर था, जो गैलेक्सी जितनी दूर थी उसकी जो ब्लू की लाइट थी वो उतनी ज्यादा डिस्पर्स हो रही थी और रेड लाइट जो है हमारी आंखों तक पहुंच पा रही थी। तो ये रेड शिफ्ट हम लोगों ने देखा। ठीक है, तभी तो आप देखते हो ना कि जो ट्रैफिक लाइट्स है वो रेड कलर की क्यों होती हैं, जो आपकी स्टॉप लाइट है रेड कलर की होती है, बिकॉज फॉग हो, धुंध हो, कुछ भी हो, काफी दूर तक आपको दिख जाती है, क्योंकि रेड कलर जो है वो डिस्पर्स नहीं करता ज्यादा। ठीक है कि नहीं। तो हमने कॉस्मिक, ये Cosmology में भी ये देखा कि भाई जो भी दूर से दूर हमारी गैलेक्सी थी, फार अवे वाली जो गैलेक्सीज थी, उनसे जो लाइट छन के आ रही थी that was on the reddish spectrum, लाल कलर के स्पेक्ट्रम में थी, जिससे हमें पता चला कि ये और दूर जा रही हैं हमसे। ठीक है कि नहीं। धीरे धीरे जो है लाल कलर के स्पेक्ट्रम की तरफ को शिफ्ट हो रही थी, which gave us the evidence कि ये हमसे एक दूर जा रही है, और दूर जा रही तो मतलब कभी पास में भी रही होंगी। दूसरा था कॉस्मिक माइक्रोवेव बैकग्राउंड रेडिएशन। अब ये क्या चीज है भाई, देखो जब इस तरह का कुछ बहुत बड़ा धमाका हुआ होगा, जब आपका इस छोटे से बिंदु से ये बड़ा एक्सप्लोजन हुआ होगा, तो बहुत ज्यादा रेडिएशन निकली होगी। ठीक है ना, जब इतने हाई एनर्जी के इवेंट होते हैं तो उससे क्या निकलती है, रेडिएशन निकलती है। ठीक है कि नहीं। सो रेडिएशन जब निकली होगी, अब आज के जब एक्सप्लोजन हुआ तो ये जो रेडिएशन है आज भी कहीं ना कहीं यूनिवर्स में परमिएट करती होगी। आज भी जो है यूनिवर्स में इसके बहुत छोटे छोटे निशान, बहुत फीबल से निशान दिखते होंगे, बहुत हल्के निशान दिखते होंगे। ठीक है जी। तो हमने क्या किया, हमने 1960 के आसपास में आते आते इतने स्ट्रॉन्ग टेलीस्कोप बना दिए जो विजिबल स्पेक्ट्रम से भी दूर देख सकते थे। हम लोग रेडियो स्पेक्ट्रम तो चले गए, हमने वहां पे देखा कि हमने इस तरह की कॉस्मिक बैकग्राउंड रेडिएशन खोज के निकाली।
ठीक है जी, 1960s के आसपास तक आते आते इस तरह की कॉस्मिक माइक्रोवेव बैकग्राउंड रेडिएशन हम लोगों ने निकाली, जो कि प्रूफ था कि कहीं ना कहीं बिग बैंग हुआ है, तभी इस तरह की रेडिएशन सारे यूनिवर्स पे आपको देखने को मिल रही है। ठीक है कि नहीं, अंडरस्टूड? सो ये जो था, this was basically how universe came into being, how it originated. It originated according to science, it originated through big bang. ठीक है, तेरह, तेरह point some million year, billion years ago, sorry, ये एक्सप्लोजन हुआ, धीरे धीरे जो है क्या हुआ, हमारा यूनिवर्स की उत्पत्ति हुई। अंडरस्टूड? सो पहला क्वेश्चन हम लोगों ने यहाँ पे एक्सप्लेन किया, that was कि how universe came into being. अभी हम लोग सेकंड क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं कि प्रेजेंट स्टेट में हमें क्या मिल रहा है यूनिवर्स के अंदर, ठीक है जी, और हम उस यूनिवर्स में कहाँ के कहाँ पे आ रखे हैं। ठीक है, बहरहाल यही एक थ्योरी नहीं है, ये दो सबसे ज्यादा एक्लेम्ड थ्योरी है, सबसे ज्यादा मानी गई थ्योरी यही है कि बिग बैंग हुआ था। बट और भी बहुत सारी थ्योरीज हैं, कुछ कहती हैं कि भाई जैसे कि पल्सेटिंग ऑस्किलेटिंग यूनिवर्स है कि भाई यूनिवर्स कंटिन्यूसली एक्सपैंड करता है, कंटिन्यूसली कॉन्ट्रैक्ट करता है, एक्सपैंड करता है, कॉन्ट्रैक्ट करता है। ठीक है जी, कुछ कहते हैं स्टेडी स्टेट में कि भाई कुछ नहीं हो रहा, जस्ट थोड़ा सा एक्सपेंशन कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, जैसे स्ट्रिंग्स नाचते हैं इस तरह से हो रहा है। बट इन थ्योरीज के ऊपर हम लोग नहीं जा रहे हैं, ठीक है, अपन एनसीईआरटी वाली थ्योरीज के ऊपर ही रह रहे हैं। ओके, सो बिग बैंग हुआ था। एनीवेज, सो ये छोटा सा वीडियो है आप लोगों के लिए, अभी नहीं देखेंगे आप, जाके घर पे जाके क्लिक कर लेना, you can find this video and आराम से देखना। सारा बिग बैंग का प्रोसीजर बताया हुआ है, विच इज नॉट इंपॉर्टेंट, ठीक है कि नहीं, कि पहले माइक्रो सेकंड्स में क्या बने, ग्लूऑन्स बने, लेप्टॉन्स बने, ठीक है जी, मैटर एंटी मैटर बना, वो हम लोगों के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। अंडरस्टूड? अपन को इतना ही इंपॉर्टेंट था। सेकंड चीज जो आप अपने को देखने की है, that is the present state of the universe. जो हमारा प्रेजेंट स्टेट है यूनिवर्स का, नाउ जो प्रेजेंट स्टेट है हमारा, it consist of different different type of या डिफरेंट डिफरेंट एस्पेक्ट्स, बहुत सारे एस्पेक्ट्स आपको देखने को मिलते हैं। ठीक है जी, अगर मैं अपने यूनिवर्स को, हम लोग यूनिवर्स को अगर मैं ऑर्गेनिज्म के साथ इसकी मैं एनालॉजी निकालूं, ठीक है कि नहीं, तो यूनिवर्स जो है वो ऑर्गेनिज्म है ना, तो ऑर्गेनिज्म किसका बना है, वो ऑर्गन सिस्टम्स का बना है, अलग-अलग ऑर्गन सिस्टम्स का बना है। सिमिलरली जो यूनिवर्स है वो किसका बने हुए हैं, वो गैलेक्सीज के बने हुए हैं। बहुत सारी यहाँ पे आपको देखने को मिलती हैं गैलेक्सीज, ठीक है कि नहीं। अब ये गैलेक्सी क्या चीज है, galaxy is nothing but it is congregation of stars, बहुत सारे तारों का जमावड़ा है, ठीक है कि नहीं, बहुत सारे तारों का जमावड़ा है। तो जमावड़ा मींस इन द सेंस कि they are again they are close to each other. ये जो तारे हैं ये एक दूसरे के साथ जो है किसी न किसी फॉर्म में, किसी न किसी शेप में जो है ये एक साथ आ रखे हैं, और ये साथ में आने का जो रीजन क्या है, it is basically the gravity, ठीक है कि नहीं। कहा जाता है कि हमारे यूनिवर्स में there can be around hundred billion galaxies, 100 billion के आसपास में जो है गैलेक्सीज हो सकती हैं। इतनी गैलेक्सीज के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं।
ठीक है कि नहीं? एनीवेज, सो गैलेक्सीज जो है इसके नीचे अगर ऑर्गन सिस्टम से ऑर्गन सिस्टम के नीचे क्या मिलेंगे आपको, बेसिकली लेट अस से टिश्यूज मिलते हैं, है कि नहीं? सो गैलेक्सीज के नीचे आपको क्या मिलते हैं, गैलेक्सीज के नीचे मिलते हैं आपको कंस्टिलेशन, स्टार्स के जो है अलग अलग सिस्टम्स, ठीक है कि नहीं? जैसे कि आपका सिंपली कॉन्स्टिलेशन का कोई एग्जांपल दे दो, जैसे उर्सा मेजर है आपका, सप्तऋषि से हम बोलते हैं, ठीक है। चार स्टार जो हैं इस तरह से कप फॉर्म में आपको देखने को मिलते हैं, कॉन्स्टिलेशंस, ठीक है जी। और इसके नीचे जो आपका सबसे जो बेस बनता है वो क्या है, इट इज अ स्टार, ठीक है कि नहीं? अंडरस्टूड। सो इस तरह से हम लोग एनालॉजी निकाल सकते हैं ऑर्गेनिज्म के साथ। ऑर्गेनिज्म सेल, सेल जो है मिलके टिश्यूज बनते हैं, टिश्यूज मिलके ऑर्गेनिक सिस्टम्स बनते हैं, ऑर्गन सिस्टम जो है आपका ऑर्गेनिज्म मिलता है। सिमिलरली एक स्टार, स्टार जो है बेसिक यूनिट है हमारे यूनिवर्स का, और 98% जो भी यूनिवर्स का मास है, यूनिवर्स का जो भी मैटर है वो स्टार से बना हुआ है, ठीक है जी। स्टार जो है वो इकट्ठे होते हैं, कुछ आ, आपको कॉन्फ़िगरेशन में देखते हैं, उसे हम कॉन्स्टिलेशंस बोल देते हैं। ये जो है कॉन्स्टिलेशंस, बहुत सारी कॉन्स्टिलेशन मिलके क्या बनती है, गैलेक्सीज बनती है, और बहुत सारी गैलेक्सीज मिलके हमारा नॉन यूनिवर्स बन रहा है, ठीक है कि नहीं। अभी हम लोग एक गैलेक्सीज के बारे में बात करते हैं, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया हंड्रेड बिलियन है, आप मानोगे हबल टेलीस्कोप जो है एक जगह पे बारह दिन तक देखते रहे, ट्वेल्व डेज हबल टेलीस्कोप ने एक जगह पे कंसंट्रेट किया, वहां पे ये more than ten thousand galaxies they could find, ठीक है कि नहीं। सो ह्यूज ह्यूज आपको गैलेक्सीज की कांग्रेशन देख सकते हो। ये एक पिक्चर ली गई थी हबल के through, and n number of galaxies are there, hundred billion के आसपास में बोलते हैं, ठीक है जी। एनीवेज गैलेक्सीज जो है हमारी वो तीन प्रकार की, तीन बेसिक प्रकार होते हैं हमारे गैलेक्सीज के। एक होता है आपका स्पाइरल गैलेक्सी, दूसरी होती है इलिप्टिकल गैलेक्सी, और तीसरी होती है आपकी इर्रेगुलर गैलेक्सी, ठीक है जी। Spiral, elliptical and irregular galaxy, ठीक है जी। अब ये बेसिक गैलेक्सी जो है वो क्या है, they are nothing but based on shape. जिस तरह की शेप है उस तरह से हम लोगों ने जो है गैलेक्सीज के नाम दे रखे हैं, ठीक है। और यही नहीं कि सिर्फ यही गैलेक्सीज होती हैं, और भी बड़ी तरह की होती है, रेडियो गैलेक्सीज होती है, पल्सर गैलेक्सीज होती हैं, ड्वार्फ गैलेक्सीज हो सकती हैं, बट हम लोग इन जनरल लेके चल रहे हैं जितनी अपने को समझ होनी चाहिए, ठीक है। तीन प्रकार की गैलेक्सी होती है। एक है आपकी स्पाइरल गैलेक्सी। ये जो स्पाइरल गैलेक्सी है, ऐसे ये क्या होता है, इसके जो सेंटर के आसपास में आप देखोगे यहाँ पे जो है स्टार्स का कंसंट्रेशन बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा, ठीक है जी। इसके सेंटर में आपको स्टार का कंसंट्रेशन देखने को मिलता है, और आसपास से जो है इस तरह के स्टार्स के इस तरह के स्विर्लिंग आर्म्स या स्पाइरल आर्म्स देखने को मिलते हैं, ठीक है जी। ये सारे स्टार्स हैं आपको देखने को मिलेंगे, इस तरह के स्पाइरलिंग आर्म्स बने हुए हैं। सेंटर में जो है इसका जो है मास क्या है वो कंसंट्रेटेड होता है, ठीक है जी। जनरली ये इस तरह से क्यों होता है, सेंटर की तरफ क्यों इतना ज्यादा जो है स्टार्स का जमावड़ा होता है? इट इज बेसिकली बिकॉज यहाँ पे आपको बहुत बड़ा ब्लैक होल्स या इस तरह के बड़े बड़े ब्लैक होल्स देखने को मिलते हैं। ठीक है जी। ब्लैक होल जो है वो एंटिटी, एस्ट्रोनॉमिकल एंटिटी होती है जो कि बहुत ज्यादा गुरुत्वाकर्षण रखती है, ग्रेविटेशनल पुल रखती है। ठीक है, यहाँ पे बहुत बड़े बड़े माना जाता है, यहाँ पे बहुत बड़े बड़े जो है ब्लैक होल्स हैं, जिसके कारण जो बाकी स्टार्स है वो ग्रेविटी में खींच के अंदर की तरफ को है। ठीक है कि नहीं? सो बेसिकली इसका क्या होता है, एक सेंट्रल पॉइंट होता है। ठीक है, सिमिलरली इलिप्टिकल गैलेक्सी का भी सेम होता है, यहाँ पे भी आपको सेंटर में कंसंट्रेशन स्टार्स की दिखेगी, बट यहाँ पे कोई स्पाइरलिंग आर्म्स आपको देखने को नहीं मिलते हैं। ठीक है, and then there is irregular galaxy. Irregular galaxy में इस तरह का जो एक गैलेक्टिक सेंटर जिसे हम बोलते हैं, इस तरह के गैलेक्टिक सेंटर का एब्सेंस होता है। ठीक है जी, मल्टीपल कंसंट्रेशन होती है स्टार्स की, बट आपको इस तरह का एक गैलेक्टिक, सिंगल गैलेक्टिक सेंटर देखने को नहीं मिलेगा। ठीक है जी, अंडरस्टूड। तो ये तीन तरह की गैलेक्सी होती है। अपनी गैलेक्सी का नाम बेसिकली क्या है भाई, हमारी किस टाइप की गैलेक्सी है? It is a spiral galaxy. ठीक है जी, हमारी गैलेक्सी भी क्या है, इट्स अ स्पाइरल गैलेक्सी। क्या बोलते हैं इसको हम लोग? इसको हम लोग आकाशगंगा या मिल्की वे बोलते हैं। ठीक है जी, आकाशगंगा, मिल्की वे अगेन स्पाइरल है शेप में, एंड माना जाता है कि हमारी गैलेक्सी में अराउंड हंड्रेड बिलियन स्टार हैं। ठीक है जी, सो इमेजिन करो एक एवरेज गैलेक्सी में अगर हंड्रेड बिलियन स्टार है और there are hundred billion galaxy, so ten raised to power twenty two stars है हमारे पूरे यूनिवर्स में। ठीक है, जीरोस लगाते रहना आराम से बैठ के घर पे, तो इतने सारे जो हम लोग के पास स्टार्स हैं। ठीक है, आपने कई कई बारी जो है इस तरह की फोटो देखी होगी, बड़े सारे व्लॉगर्स जो हैं लद्दाख वद्दाख जाते हैं रात को, इस तरह का फोटो खींचते हैं, टाइम लैप्स भी बनाते हैं, है ना। या अगर आप आर्कटिक वाली साइड में जाओगे तो टाइम लैप्स आपको इस तरह के बने हुए दिखेंगे। तो ये इस तरह के आपको ये क्या चीज दिखती है, इस तरह का तारों का जमावड़ा आपको दिखता है एक छोर पे। ठीक है, अरे क्यों दिखता है? इट इज बिकॉज कि हम लोग जो हैं खुद गैलेक्सी के, हमारी गैलेक्सी के एक छोर पे हैं, और जब ये इस तरह से हम लोगों का मतलब रात होती है तो दूसरा छोर जो हमको दिखता है। ठीक है, so this is nothing but the far end, next पूरा दूसरा छोर है जो आपका गैलेक्सी का, वो हम लोग देख पा रहे हैं। ठीक है कि नहीं? So this is our galaxy the Milky Way. Nearest galaxy कौन सी हमारी भाई? दैट इज एंड्रोमेडा. ये जो हमारे नियरेस्ट गैलेक्सी है। ठीक है, ये देखो, ये हमारी गैलेक्सी है ओवरऑल, ये हमारी गैलेक्सी का this is the galactic centre. ठीक है, माना जाता है कि यहाँ पे एक सुपर मैसिव ब्लैक होल है। ठीक है जी, सुपर मैसिव ब्लैक होल है जिसका गुरुत्वाकर्षण के कारण ये हंड्रेड बिलियन स्टार जो है इसके आसपास चक्कर लगा रहे हैं।
ठीक है कि नहीं? करेंगे हम लोग ब्लैक होल्स क्या होते हैं, लाइक आज की क्लास में नहीं तो अगली क्लास में करेंगे, जब स्टार्स की मैं आपको फॉर्मेशन या साइकिल बताऊंगा तो उसमें हम लोग करेंगे बात, ठीक है। आज भी कर सकते हैं, अभी टाइम कुछ नहीं हुआ तो we can we can go for that also. So this is super massive black hole जो हमारे बीच में है, और यहाँ से जो है आपको बहुत सारे आर्म्स निकलते हुए दिख रहे हैं, जैसे दिस इज सैगिटेरियस आर्म है आपका, then this is Perseus arm है आपका, नॉर्मा आर्म है, सेंक्टस सेंक्टेरियस आर्म है, बड़े सारे इस तरह के आर्म्स निकल रहे हैं, ठीक है जी। हम लोग कहाँ पे, हम लोग इस परसुअस आर्म के एक इस तरह का सेकेंडरी आर्म निकला हुआ है, this is called as Orion spur, और ओरायन स्पर के साथ में एक छोटा सा आर्म और निकला हुआ है, this is called as Cygnus spur, ठीक है जी। तो इसके बीच में हम लोग जो है यहाँ पे कहीं पे मिलते हैं, ओरायन और सिग्नस आर्म के बीच में, ठीक है कि नहीं। सो कहीं हम लोग सेंटर वाली साइड में नहीं, हम लोग जो है कोने वाली साइड में है कहीं पे, और इसी करके मतलब अगर आप बोलोगे कि हम लोग सेंटर में काहे को नहीं है, but we are it is we are lucky that हम लोग जो है किस तरफ हैं, हम लोग एक्सट्रीम एंड की तरफ हैं, ठीक है। अगर सेंटर की तरफ होते तो यहाँ पे इतनी ज्यादा रेडिएशन होती कि धरती पे जो है लाइफ पॉसिबल नहीं होनी थी, ठीक है जी। It is because we are at the end of our galaxy, या हम लोग गैलेक्सी के एक छोर पे हैं, इस करके जो है हम लोग वो एक्सट्रीम रेडिएशन से बचे हुए हैं, तभी करके शायद यहाँ पे आपको जीवन देखने को मिलता है, ठीक है कि नहीं। सो, कौन से आर्म में मिल रहे हैं हम लोग, basically this is Orion Cygnus arm है, और यहाँ पे हम लोग देखने को मिलते हैं, ठीक है। ये आर्म्स का हम नाम कैसे रखते हैं, बेस्ड ऑन कॉन्स्टेलेशन। कोई कॉन्स्टेलेशन हम लोगों को दिखती है, जैसे ओरायन कॉन्स्टेलेशन है, ठीक है, उसके नाम पे हम लोगों ने जो है क्या रखा हुआ है, इस आर्म का नाम ओरायन आर्म रखा हुआ है। ऐसे जो हम लोगों ने क्या करके अलग अलग जो है सेगिटेरियस है, ये इस तरह के अलग अलग नाम रखे हुए हैं, ठीक है जी। ये जो है हमारी this is the nearest galaxy जो कि आपको देखने में मिल रही है, this is the Andromeda, okay. ये किस तरह की गैलेक्सी आपको देखने को मिल रही है, किस तरह की है भाई ये, this is also a spiral galaxy, ठीक है जी। अगर अपने को अपनी गैलेक्सी छोड़नी पड़े, अगर हम लोग कभी एंटर गैलेक्टिक सिविलाइजेशन बने तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे जाएंगे, ठीक है, बन जाएंगे हजार कर सालों में अगर बचे रहे तो। अगर नहीं बचे फिर अलग बात है। अगर ये सदी टाप गए ना, ये सौ साल टाप गए, फिर तो पक्का चले जाएंगे। पर ये सौ साल औखे हैं हम लोगों के लिए, क्योंकि अभी क्लाइमेट चेंज हो रहा है और हम लोगों के पास वो टेक्नोलॉजी नहीं है कि हम लोग उससे जूझ सकें। तो अगर ये सौ साल टाप गई मानव सभ्यता तो हम चले जाएंगे, नहीं तो फिर मुश्किल है। ये सौ साल नहीं टापे तो फिर अवशेष मिलेंगे हमारे, ठीक है, कोई और सिविलाइजेशन जो हमारे अवशेष खोद रही होगी, फिल्में बना रही होंगे उसके ऊपर, जुरासिक वर्ल्ड, ठीक है। <laughs> तो बेसिकली अगर हम लोग कभी इंटरगैलेक्टिक सिविलाइजेशन, अभी तो हम लोग क्या कर रहे हैं, इंटरप्लेनेटरी सिविलाइजेशन भी नहीं बने, ठीक है, अभी हम लोग इंटरप्लेनेटरी भी नहीं बने, हम लोग अब बात कर रहे हैं कि हम लोग अलग अलग प्लैनेट्स में जाएंगे, जाएंगे फिर वहां पे बसेंगे। एक बारी बस गए तो हम फिर उसके बाद अपने सोलर सिस्टम से बाहर जाएंगे, फिर हम लोग अपनी गैलेक्सी को जो है कंट्रोल करेंगे, उसके बाद दूसरी गैलेक्सीज पे जाएंगे। हजार बारह सौ साल तो लग जाएंगे, ठीक है। बट किसने सोचा था यार, देखो अगर बात करो बारह सौ साल पहले की और बारह सौ साल बाद की, अगर बारह सौ साल पहले वाला व्यक्ति जो है यहाँ पे आ जाए और देखिए आपको फोन में क्या कर रहे हो आप, वो पागल हो जाएगा, ठीक है कि नहीं। तो that is what I am trying to say कि टेक्नोलॉजी ने, और ये इवन बारह सौ साल भी छोड़ो, लाइक उन्नीस सौ सदी का बंदा अगर आपके पास अभी आके बैठ जाए और आपके फोन देख ले तो पागल हो जाएगा, है कि नहीं। तो सौ साल में अपने इतनी तरक्की कर ली, हमारा रेट ऑफ जो तरक्की करने का, डेवलपमेंट करने का या प्रोग्रेस करने का जो रेट है, इट इज माइंड बॉगलिंग. आप अगले सौ साल में ये भी सोच सकते हैं कि हम लोग मरे ही ना, अमर होने की स्कीम है हमारी, ठीक है कि नहीं। अमर नहीं भी होंगे तो तीन सौ साल तो हम लोग जी सकते हैं आराम से। हमारी जनरेशन नहीं जिएगी, हमारी जनरेशन को मरना पड़ेगा, बट शायद अगली जनरेशन के लिए पॉसिबल हो। क्योंकि अब अगर आप देखोगे, जैसे अभी करंट अफेयर से पढ़ते हो, सारी चीजें देखते हैं हम लोग कि भाई हम लोगों ने वो जीन भी हाईलाइट कर दिया है, हमारे जीनों में हमने वो जीन भी आइसोलेट कर दिया है जिसके कारण हम लोगों की एजिंग होती है, ठीक है जी। एजिंग क्यों होती है? बिकॉज हमारा हार्मोनल सिस्टम जो है, हमारा बॉडी जो हमारे सेल जो है वो धीरे धीरे खत्म होने लग जाते हैं, है कि नहीं। तो हमें वो जीनोम भी, वो जीन भी मिल गया है जिसको हम लोग अगर अल्टर कर दे तो हमारी एजिंग रुक जाए या एटलीस्ट कम हो जाए। सर अभी ढूंढा है, अभी उसके ऊपर काम नहीं किया है पर ढूंढ लिया है, ठीक है कि नहीं। सो धीरे धीरे चिंता मत करो, अगली जनरेशन जो है वो मरेगी नहीं। यहाँ पे आपको वक्त, वक्त आ गया एक छोटी सी मूवी बताने का, ठीक है जी। हम लोगों ने ये भी प्रॉमिस किया था ना कि भाई ये काम करते हुए हम लोग मूवीज बहुत सारी देखेंगे, तो मूवी का नाम है एलिसियम। देखिए मूवी एलिसियम देखनी है पक्का, ठीक है, देखी हुई, एक ने देखी हुई है। तो मूवी देखनी है हमने एलिसियम। इसमें जो है हम लोग मैट डीमन है, इसमें मैट डीमन है। तो मैट डीमन जो है, हम लोगों ने क्या किया, धरती में रहना अब थोड़ा बड़ा डिफिकल्ट हो गया है, तो हमने अपनी धरती के आसपास में एक रिंग बना लिया, अब लोग वहां पे रह रहे हैं और वो वहां के लोग मरते नहीं है क्योंकि उनके पास एक मशीन है, कुछ भी खराब हो, उनका कोई भी प्रॉब्लम हो, कैंसर भी है, वो मशीन के अंदर जाओ ठीक हो जाता है, है कि नहीं। तो एलिसियम मूवी है, अगर देखनी होगी तो कभी देखना। ओके, एनीवेज ये जो है फुल फ्लेज जो हमारी गैलेक्सी है वो है हमारा नियर बाय। इसके अलावा और बहुत सारी छोटी छोटी गैलेक्सीज हैं, ड्वार्फ गैलेक्सी जिन्हें हम लोग बोल देते हैं, जैसे सीग वन है या फिर सेगिटेरियस ड्वार्फ सेफोराइडल है, कैनिस मेजर है, इस तरह की ड्वार्फ गैलेक्सीज हैं। बट ये वही बात होगी, ड्वार्फ हैं, छोटी गैलेक्सीज हैं, अपन लोग जाएंगे तो इन गैलेक्सी में जाएंगे, एंड्रोमेडा, ठीक है। सो क्वेश्चन आता है तो नियर बाय गैलेक्सी इज एंड्रोमेडा.
फिर गैलेक्सी देख ली अभी हम लोगों ने, गैलेक्सीज के आगे आ जाते हैं हम लोग। नाउ इसके नीचे का यूनिट कौन सा है? कॉन्स्टलेशन है। कॉन्स्टलेशन में हम लोग कुछ नहीं देखने वाले, वो तो हम लोगों ने खुद अपने हिसाब से बना रखी है, बट मेजर जो है दैट इज स्टार। ठीक है जी, तारे। ओके, सो स्टार्स जो हैं बेसिकली मोस्ट ऑफ जो आपका यूनिवर्स का मैटर है, जितना भी हमारा मैटर है, 98% of all the universe matter is nothing but stars. जो हम लोग लाइट देख पा रहे हैं, आप मैं एक दूसरे को देख पा रहे हैं ना, लाइट है, तो वो लाइट कहाँ से है? वो स्टार से निकल रही है। ठीक है, ये बाहर आप लाइट देखते हो स्टार से निकल रही है। मैटर फैक्ट जब तक स्टार बने नहीं थे तब तक यूनिवर्स था, बट अंधेरे में था, इसे हम डार्क एज बोलते हैं। ठीक है, वो टाइम था जब यूनिवर्स उत्पत्ति तो हो गई थी बट पहला स्टार नहीं बना था। तो जब तक स्टार नहीं बना था तब तक स्टार से लाइट नहीं आ रही थी और तब तक जो है यूनिवर्स डार्क था। सो बेसिकली हम लोग एक दूसरे को देख पा रहे हैं, लाइट निकल के आई है, लाइट कहाँ से निकल के आई है? It is from the stars. ये वो बेसिकली एस्ट्रोनॉमिकल या सिलेस्टियल बॉडीज हैं जो क्या कर रही हैं, जो इल्यूमिनेट कर रही हैं सारे यूनिवर्स को। ठीक है जी, रोशनी है बेसिकली पूरे यूनिवर्स की। और मैटर फैक्ट सबसे ज्यादा मास या सबसे ज्यादा मैटर जो है यूनिवर्स का वो भी इन्हीं स्टार्स के अंदर कंसंट्रेटेड है। 98% जो भी यूनिवर्स का मैटर है वो इन स्टार्स के अंदर है। मैं डार्क मैटर एंटी मैटर की बात नहीं कर रहा हूं, वो कभी और बात करेंगे। जो हम नोन मैटर की हम लोग बात करते हैं तो 98% is what it is in the stars only. और 2% जो है वो बाकी गैस डस्ट या बाकी जो पार्टिकल्स हैं, बाकी एलिमेंट्स हैं जिसके आप सब, हम, मैं, आप सब लोग बने हुए हैं। ठीक है कि नहीं? एनीवेज, सो ये जो है बेसिकली स्टार्स बनते कैसे हैं, यू शुड नो. जो स्टार्स जो है ये दे आर फॉर्म्ड और they are formed from a gas cloud. ठीक है, ये हमारे ब्रह्मांड में इस तरह के गैस क्लाउड आपको देखने में मिलते हैं। These gas cloud are made up of hydrogen. ठीक है, मैटर फैक्ट जो हमारा यूनिवर्स है उसमें सबसे ज्यादा जो आपको एलिमेंट देखने को मिलता है that is hydrogen. It permeates everywhere, हर जगह आपको देखने को मिलता है। ठीक है जी, बट कुछ जगहें ऐसी होती हैं हमारे यूनिवर्स में जहां पे ये हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल जो हैं, ये हाइड्रोजन गैस जो है ये बाकी एरिया से ज्यादा कंसंट्रेटेड होती है, ज्यादा इकट्ठे होंगे, ज्यादा टाइट होंगे, ज्यादा डेंस होगा। ज्यादा डेंस मतलब 100 टू 1000 टाइम्स डेंस होगा ये एरिया। ठीक है जी, इनको हम लोग क्या बोलते हैं? इनको हम लोग नेब्यूले क्लाउड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? नेब्यूले क्लाउड। हिंदी में पता क्या बड़े बड़े अच्छा वर्ड है इसके लिए, तारों की नर्सरी। हिंदी में तारों की नर्सरी बोलते हैं इसको। इसलिए वो बेसिकली क्लाउड है जहां पे हाइड्रोजन जो है वो क्या है, वो कंसंट्रेटेड है। ठीक है जी, कंसंट्रेटेड है। कंसंट्रेटेड होने के कारण यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो तारे हैं वो जन्म लेते हैं, स्टार्स आर बॉर्न हियर.
ठीक है कि नहीं? स्टार्स यहाँ पे जन्म लेते हैं तभी इनको जो है हिंदी में हम क्या बोलते हैं, तारों की नर्सरी बोलते हैं। ये हाइड्रोजन जो है ये क्या करते हैं, ये हाइड्रोजन अगेन एक दूसरे के पास आते रहते हैं। क्यों आते हैं? बिकॉज ऑफ ग्रेविटी, ठीक है जी। अब ग्रेविटी के लिए हमें यहाँ पे न्यूटन साहब से वापस रूबरू करना होगा। न्यूटन ने लॉ ऑफ ग्रेविटी दिया था। वो क्या कहते थे, कोई है भाई न्यूटन वाला? क्या कहता है न्यूटन? वो बोलता था कि in universe every object attracts every other object with a force which is equal to blah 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 blah, है ना। तो मतलब <laughs> वो ही ना कि divide by R square G, mass into mass, वो वाला नहीं करना अपने को। बस ये है कि भाई हर चीज जो है हमारे यूनिवर्स में हर चीज हर दूसरी चीज को अट्रैक्ट करता है, ठीक है जी। आपने भी महसूस किया होगा अट्रैक्शन, है ना। सो बेसिकली हर चीज एक दूसरे को अट्रैक्ट करती है, करती है कि नहीं करती? तो यही बात बोल रहे हैं। यहाँ पे भी क्या हो रहा है, बेसिकली हाइड्रोजन जो है वो क्या है, एक दूसरे को अट्रैक्ट करती है और ये धीरे धीरे क्या होता है, एक दूसरे के क्लोज आ रही है। ये इतनी क्लोज आ जाती है, ये हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल्स इतने क्लोज आ जाते हैं कि यहाँ पे टेम्परेचर और प्रेशर जो है बहुत रैपिडली बढ़ता है, ठीक है जी। जब ये टेम्परेचर अराउंड 1.5 मिलियन डिग्रीज पहुंच जाता है और प्रेशर जो है 10,000 डिग्रीज या 10,000 बार्स के ऊपर चला जाता है, तब क्या होता है, एक रिएक्शन होती है जिसे हम क्या कहते हैं, फ्यूजन, ठीक है कि नहीं। फ्यूजन रिएक्शन होती है। दैट मींस फ्यूजन में क्या होता है, ये जो हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल्स हैं, ये हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल्स ये जो है इकट्ठे होके क्या बनाते हैं, ये हीलियम बनाना स्टार्ट कर देते हैं, फ्यूज कर जाते हैं। हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल्स इकट्ठे हो जाएंगे, फ्यूज कर जाएंगे और इससे जो है क्या निकलेगी, बहुत ज्यादा एनर्जी निकलेगी, ठीक है कि नहीं। और यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे इस फ्यूजन के कारण क्या होता है, एक तारा जन्म लेता है। फ्यूज होगा, बहुत ज्यादा एनर्जी निकलेगी, वो क्या करेगी, ये एनर्जी से फिर टेम्परेचर और राइज होगा, प्रेशर और राइज होगा, तो ये जो है वो कंडीशन इस तरह की बन जाएगी प्रेशर टेम्परेचर राइज होने की, कि बार बार जो है हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल यहाँ पे इकट्ठे होते रहेंगे, कंबाइन होते रहेंगे, एनर्जी निकलती रहेगी और जो है स्टार जो है वो बॉर्न होगा, ठीक है। So stars are born like this. Again hydrogen के कारण बनते हैं। हाइड्रोजन जो है इनका क्या है, फ्यूल है। जब तक ये हाइड्रोजन जलेगा, हाइड्रोजन जो है वो फ्यूज करता रहेगा, तब तक जो है स्टार क्या करेगा, वो इल्यूमिनेट करता रहेगा, वो लाइट देता रहेगा, वो जिंदा रहेगा, ठीक है कि नहीं। सो हाइड्रोजन जो है अगेन, जब हाइड्रोजन, इसको एक बारी थोड़ा मिटा दूं, सो हाइड्रोजन जो है जैसे जैसे खत्म होता रहेगा तो स्टार क्या होगा, स्टार अपनी जो है एंड साइकिल पे जाएगा, ठीक है। स्टार और इंसान पे कोई ज्यादा फर्क नहीं है। स्टार क्या देखता है, अपना बर्थ देखता है, देन अपना यूथ स्टेज देखता है, देन जो है अपना ओल्ड स्टेज देखता है, देन डेथ हो जाता है। सिंपल फंडा है, ठीक है जी। बर्थ कैसे होगा? बर्थ होगा जब इस न्यू आपके आ, इस गैस क्लाउड के अंदर, इस नेबुलर क्लाउड के अंदर जो है कंसंट्रेशन होगा और वहां पे क्या होगा, ये स्टार का बर्थ हो जाएगा, ठीक है जी। डिपेंड करेगा कि ये स्टार ने कितना हाइड्रोजन खींचा है। अगर बहुत ज्यादा हाइड्रोजन होगा इसमें तो क्या होगा, स्टार जो है वो बड़ा स्टार भी बन सकता है, ठीक है जी। It can be an average star just like our sun, it can be a bigger star, bigger from our sun, it can be a star which can be like thousands of times bigger than a sun, than our own sun, ठीक है जी। डिपेंड करता है कितना हाइड्रोजन जो इसने क्या किया है, इकट्ठा किया है। फिर ये क्या देखता है, अपनी यूथ स्टेज देखता है, जब इसके पास हाइड्रोजन बहुत ज्यादा पड़ा है और हीलियम धीरे धीरे बना रहा है, धीरे धीरे बर्न कर रहा है। फिर एक स्टेज आती है जब इसे ओल्ड स्टेज बोलते हैं हम लोग। ओल्ड स्टेज में क्या होता है, ये सेवेंटी परसेंट अपना जो है हाइड्रोजन वो फूक चुका है, ठीक है, ये सेवेंटी परसेंट फ्यूल जो है हाइड्रोजन जो है बर्न हो चुका है। अब जब हाइड्रोजन बर्न होगा तो ये सन जो है या कोई स्टार है, इसके जो कोर है जहां पे फ्यूजन हो रहा है, जहां पे हीलियम है और बहुत सारे एलिमेंट्स बन रहे हैं, ये भारी होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है जी। और ये गैस जो है हाइड्रोजन अब कम रहेगी, तो अब क्या होता है, धीरे धीरे ये जो स्टार है ये क्या करता है, ये फूलना स्टार्ट कर देता है, इट स्टार्ट स्वेलिंग, ठीक है जी। इस स्टेज को हम लोग क्या बोलते हैं, इस स्टेज को हम लोग कहते हैं रेड जायंट स्टेज, ठीक है जी। क्या बोलते हैं इसको हम लोग, रेड जायंट स्टेज। अब इसमें क्या हो गया, स्टार जो है वो स्वेल कर गया है, ठीक है कि नहीं, स्टार स्वेल कर गया। एंड फाइनली जो है ओल्ड स्टेज के बाद आती है डेथ स्टेज, जब जो है स्टार के अंदर एनर्जी इज जस्ट दस परसेंट के आसपास में हाइड्रोजन बची होती है, तब स्टार क्या करता है, वो अपनी सारी एनर्जी को रेडिएट कर देता है और it explodes into a supernova, ठीक है जी, सुपरनोवा पे एक्सप्लोड कर जाता है। तो ये छोटा सा पिक्चर देखो यहाँ पे, this is how a star life cycle looks like. इस तरह के स्टेलर नेबुले से बॉर्न होता है। जो एवरेज स्टार होगा, छोटा स्टार होगा जिसके पास छोटा हाइड्रोजन क्लम्प हुआ, वो एक एवरेज स्टार बनता है। देन उसके बाद जब सेवेंटी परसेंट वो हाइड्रोजन उड़ा देता है तो वो एक रेड जायंट बनता है, ठीक है जी। रेड जायंट बनने के बाद क्या होगा, कोर बनेगा इसका, कोर सब कुछ लाल है यहाँ पे तो मैं व्हाइट दिखाता हूँ एक मिनट, ठीक है जी। कोर बन गया इसका। ये कोर किसका होगा basically, it is made up of helium and other elements, ठीक है जी, nitrogen, even oxygen, even carbon and all those, iron, ठीक है जी, निकल, ये सारे आप सब लोग जो है इसी कोर से बने हुए हो। ये जो एलिमेंट्स निकल के आए हैं इन्हीं कोर से निकलते एलिमेंट्स और इन्हीं चीज एलिमेंट से हम सब लोग बने हुए हैं, ठीक है कि नहीं। एनीवेज, जब ये स्टार का पावर खत्म हो जाता है तो इट एक्सप्लोड्स, और एक्सप्लोड होने के बाद जो एक कोर है वो बच जाता है। बहुत सारा मटेरियल तो जो है वो ब्रह्मांड में फेंक दिया जाता है, बट थोड़ा बहुत जो बचता है वो क्या बनता है, इस तरह से एक लेफ्ट ओवर स्टार रह जाता है, ठीक है जी। अब ये रेड जायंट कौन सा स्टार जो है रेड जायंट बनेगा और उसका किस तरह का अंत होगा, ये एक साइंटिस्ट ने जो है इसको खोज के निकाला था। ये बात है 1930s की। इस टाइम पे जो है स्टार की लाइफ साइकिल के ऊपर बहुत सारा इंटेलेक्चुअल डिबेट, एकेडमिक डिबेट चल रहा था, और इट वॉज वेरी डिफिकल्ट कि भाई बड़े बड़े साइंटिस्ट है जो कि ये नहीं प्रिडिक्ट कर पा रहे थे कि कोई स्टार जो है किस तरह से खत्म होगा। क्या वो इस तरह का व्हाइट ड्वार्फ बनेगा, क्या वो इस तरह का न्यूट्रॉन स्टार बनेगा, क्या वो इस तरह का ब्लैक होल बनेगा, क्या जो है किस तरह से उसकी डेथ होगी। इसको खोज निकालने वाले जो व्यक्ति थे वो एक 19 साल का व्यक्ति था। मानोगे आप, 19 साल का व्यक्ति था जिसने अपना अभी मास्टर्स किया था और वो पीएचडी करने वो इंडिया से यूरोप जा रहा था नाव में, किश्ती में, मतलब छोटी वाली किश्ती नहीं, बड़ी वाली शिप में। और इस टाइम के दौरान इस किश्ती पे जाते हुए जो है इसने ये फॉर्मूला निकाला था या ये लिमिट निकाली थी जिसके कारण कि हमें पता चल सके कि स्टार किस तरह से इसकी डेथ होगी, ठीक है जी। बता सकता है कौन थे ये? He was S Chandrashekhar, ठीक है जी, एस चंद्रशेखर। और इनको हम लोग, इनकी जो फॉर्मूला दिया गया that was called as Chandrasekhar limit, ठीक है जी। सो इन्होंने बेसिकली क्या बोला, इन्होंने बोला कि सन का जो कोई भी स्टार है उसकी जो लाइफ है और उसकी डेथ है वो डिपेंड करती है किसके ऊपर, उसके मास के ऊपर, ठीक है जी, मास के ऊपर। अगर कोई स्टार जो है, अगर कोई स्टार वो हमारे सन के जितना है या उससे 1.3 टाइम्स तक ही है तो वो एक छोटा स्टार है, ठीक है जी, वो एक एवरेज स्टार है, उसकी एक रेड जायंट स्टेज आएगी और जब वो सुपरनोवा इस तरह से बड़े एक्सप्लोजन में फटेगा तो पीछे क्या बचेगा, पीछे एक व्हाइट इस तरह का ड्वार्फ स्टार बच जाएगा जिसे इन्हें सिंपली व्हाइट ड्वार्फ बोलते हैं, ठीक है। व्हाइट क्यों है? बिकॉज अभी बहुत गर्म है, कोर इसका अभी बहुत गर्म है, धीरे धीरे ठंडा होगा, व्हाइट का ये रेड बनेगा, रेड का जो है उसके बाद धीरे धीरे ये ब्लैक बन जाएगा। पर ऐसे नहीं एक साल, दो साल, दस साल में, it will take like millions of years, ठीक है कि नहीं। तो ये जो है व्हाइट ड्वार्फ बनेगा। अगर सन का, अगर जो स्टार जो मर रहा है उसका मास जो है 1.3 टाइम्स हमारे सन से लेके स्टार से लेके टू टाइम्स है, तो जो है ये स्टार जो है अपनी जायंट स्टेज देखेगा, रेड जायंट स्टेज देखेगा, और यहाँ पे एक बहुत बड़ा एक्सप्लोजन होगा। जब भी अपने डेथ स्टेज पे आएगा तो बहुत बड़ा एक्सप्लोजन होगा, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग सुपरनोवा एक्सप्लोजन बोलते हैं। और उसके बाद ये क्या बनेगा, वो एक न्यूट्रॉन स्टार बनेगा। ये स्टार इतना बड़ा है कि ये अपनी ग्रेविटी में कोलैप्स कर जाएगा और जो रिजल्टेंट आपके पास सेलेस्टियल बॉडी बनेगी वहां पे इतना ज्यादा ग्रेविटेशनल फोर्स है कि यहां पे सिर्फ न्यूट्रॉन्स के अलावा और कुछ नहीं रह सकता है। ठीक है जी, तो इसको हमने क्या बोला, न्यूट्रॉन स्टार बोल दिया। और ये बहुत फास्ट रोटेट करते हैं, तो इन्हें हम लोग रोटेट करते हैं तो क्या करते हैं, अपने जो छोर होते हैं वहां से बेसिकली इस तरह की रेडिएशंस निकालते हैं। ठीक है जी, इसे हम लोग पल्सर्स भी बोलते हैं। इन स्टार्स को हम लोग क्या बोलते हैं, पल्सर्स भी बोलते हैं। ठीक है कि नहीं। और अगर स्टार का मास जो है वो टू टाइम से भी बड़ा है, दैट मीन्स ये एक मैसिव स्टार है, ये अपनी रेड जायंट स्टेज में जाएगा तो सुपर जायंट स्टेज में जाएगा, बहुत बड़ा हो जाएगा। और जब ये एक्सप्लोड करेगा तो क्या होगा, इतना ज्यादा मास इसके पास ऑलरेडी है कि जब ये एक्सप्लोड करके कोलैप्स करेगा तो इतना ज्यादा कोलैप्स कर जाएगा, इतनी ज्यादा ग्रेविटेशन होगी कि ये क्या बनाएगा, ये ब्लैक होल बनाएगा। अब ये ब्लैक होल क्या होता है बॉस? ब्लैक होल जो है वो बॉडी है, वो बॉडी है कि जिसमें ग्रेविटेशन इतना स्ट्रांग है, इतना स्ट्रांग ग्रेविटेशन है कि इवन लाइट अगर इसके पास से निकले तो लाइट भी इससे एस्केप नहीं कर सकती है। ठीक है जी, लाइट अगर इसकी तरफ छोड़ी जाए तो लाइट वापस नहीं आ सकती है, क्योंकि ग्रेविटी इतनी ज्यादा स्ट्रांग है, पुल इसका इतना स्ट्रांग है कि लाइट को भी, जो कि इतनी तेज रफ्तार से चल रही है, है ना, three point three into ten raise to power five kilometre per hour के हिसाब से या फिर एट किलोमीटर पर सेकंड के हिसाब से, जो भी है, तो इतनी तेज चलती हुई लाइट को भी जो है ये क्या करता है, अपने पास या अपने से बाहर नहीं जाने देता है। ठीक है जी, इस करके अगर लाइट रिफ्लेक्ट करके वापस नहीं आएगी तो क्या होगा, we will not be able to see it and that is why ये जो है अपीयर नहीं, ये हमें दिखते नहीं है, they are not visible in the universe but they are there हैं। इनकी गुरुत्वाकर्षण जो है वो हमें फील होता है but they are not visible, ये हमें दिखते नहीं है। इस करके हम लोग इन्हें क्या बोलते हैं, ब्लैक होल बोलते हैं। जैसे हमें पता है कि हमारे जो गैलेक्सी है उसके सेंटर में क्या है, एक बहुत बड़ा मैसिव ब्लैक होल है, पर हमने देखा नहीं है, बट पिछले साल हमने देख लिया था। 2019 में हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने जो ब्लैक होल है उसकी साइटिंग करी है पहली। ठीक है कि नहीं, तो पिक्चर दिखाऊंगा आपको किस तरह की ब्लैक होल की साइटिंग करी है।
मैं बताता हूं आपको, कोई चक्कर नहीं। This is if it is either equals to the sun's mass और 1.3 टाइम, अप टू 1.3 टाइम, ठीक है जी, तब तो जो है it is like a normal white dwarf, ठीक है जी। अगर ये 1.3 टाइम से बड़ा है बट 2 टाइम से छोटा है तो जो है it will end up most probably as a neutron star. अगर 2 टाइम से बड़ा है तो most probably it will end up as black hole, ठीक है जी। एस चंद्रशेखर, इसके लिए इनको क्या मिला था? नोबेल प्राइज मिला था, किस पे? फिजिक्स में, ठीक है जी। लोगों ने हंसे थे जब यूरोप में जाके इन्होंने अपना रिसर्च पेपर लिखा था तो लोग हंस रहे थे कि 19 साल का बच्चा जो है अब हमें बताएगा कि कैसे जो है इसका कैलकुलेट करना है। 5 साल बाद जो है जब ये प्रूफ किया गया मैथमेटिकली तो जो है तब लोग इतना नहीं हंसे होंगे शायद। Okay, so that is how it was to be done. Anyways, star का जो कलर है, फैक्ट बेस्ड अगर बात करें, लाइक प्री में टिडबिट्स टाइप अगर कोई पूछ ले तो स्टार का जो कलर है वो क्या इंडिकेट करता है? उसका सरफेस टेम्परेचर इंडिकेट करता है, ठीक है कि नहीं। स्टार का कलर टेम्परेचर इंडिकेट करता है। मींस अगर एक स्टार जो है it is blue in colour, bluish colour का है, that means it is very very high on temperature, ठीक है जी। टेम्परेचर जो है वो बहुत ज्यादा है उसका। अगर जो है वो रेड कलर का है that means comparatively lesser temperature, ठीक है कि नहीं। सो टेम्परेचर जो है वो बेसिकली क्या डिनोट करता है, it is, oh sorry, colour क्या डिनोट करता है, इट इज टेम्परेचर, ठीक है कि नहीं। ब्लू जो है that denotes maximum temperature. Okay, and life of the star is like over billion of years की लाइफ हो सकती है। जैसे अगर हम अपने सन की बात करें, if I talk about our sun, तो बेसिकली जो हमारा सन है इसका एवरेज जो लाइफ हम लोगों ने बोला हुआ है वो कितना है, अराउंड 10 बिलियन ईयर्स का है, कि 10 बिलियन साल तक ये रहेगा, ठीक है जी। और अभी तक कितना लाइफ जिया है इसने अपना, अराउंड 4.6 बिलियन ईयर्स तक। तो मतलब अगर इसका लाइफ साइकिल की बात की जाए 0 से 10 के बीच में जब ये बना था, तो अभी ये समवेयर कहाँ पे है, इट इज समवेयर हियर, ठीक है जी। ये 5 है आपका, तो समवेयर इट इज हियर। तो it is, that means it is a, it is a fairly young star, fairly young star है। और अराउंड 30% अपना जो है हाइड्रोजन अभी बर्न किया है और अभी अपने पास बड़ा टाइम है, ठीक है कि नहीं। रेड जायंट स्टेज कब आएगी, अराउंड 7.5 बिलियन ईयर्स तक आते आते इसकी रेड जायंट स्टेज आएगी, ठीक है कि नहीं। रेड जायंट में क्या करेगा, ये अपने साइज से काफी ज्यादा स्वेल कर जाएगा और इस टाइम तक धरती जो है इसके अंदर आ जाएगी। It will swell so much कि अप टू मार्स वाला सारा एरिया जो है that will be inside the sun, ठीक है, सूरज के अंदर चला जाएगा। बट घबराने की बात नहीं है क्योंकि उस टाइम तक हम लोग कहां पे होंगे, ठीक है जी, वो फिर अपनी इमेजिनेशन है, जहां मर्जी चले जाओ, है ना। एंड्रोमेडा तक चले जा सकते हैं हम लोग, मे बी उस टाइम तक अगर इतने टाइम जिंदा रह गए तो एंड्रोमेडा टाइप तो चले ही जाएंगे, ठीक है। We might become an intergalactic civilization, ठीक है कि नहीं। एक स्केल होता है कॉल्ड एज कैडरशेव स्केल, और इसमें हम लोग जो है सिविलाइजेशन को रेट करते हैं। कैडरशेव मतलब ये you don't need to understand this, एक स्केल होता है जिसमें हम लोग सिविलाइजेशन को रेट करते हैं, ठीक है। हो गया टाइम, वैसे विल क्लोज दिस लेक्चर, तो इसके आगे जो हम कल पढ़ेंगे, है ना। तो जस्ट ऐसे ही बता रहा हूँ कैडरशेव स्केल, ये स्केल में हम लोग क्या करते हैं, सिविलाइजेशन को रेट करते हैं, ठीक है जी, बिटवीन वन, बिटवीन टू, बिटवीन थ्री। तो पहली सिविलाइजेशन वो होती है जो ये basically it is based on energy, energy पे बेस की हुई है, ठीक है। टाइप वन जो सिविलाइजेशन होती है वो क्या होती है, वो अपनी जो एनर्जी सोर्सेज हैं उसको, मतलब इतना ज्यादा अपने प्लेनेट की एनर्जी सोर्सेज को वो क्या कर चुके हैं, कंट्रोल कर चुके हैं, वो टाइप वन सिविलाइजेशन होती है, ठीक है जी। टाइप टू सिविलाइजेशन जो है वो क्या होती है, वो जनरली अपने जो पेरेंट स्टार है उसकी एनर्जी को कंट्रोल कर चुके हैं। और टाइप थ्री सिविलाइजेशन जो है वो क्या होती है, वो अपनी गैलेक्सी की एनर्जी को कंट्रोल कर चुके हैं। Now they can move from one galaxy to another, ठीक है। तो अभी हम लोग कहाँ पे, अभी हम लोग वन पे भी नहीं पहुंचे, अभी हम लोग पॉइंट जीरो सिक्स के स्केल पे बैठे हुए हैं, ठीक है नहीं। Soon we are, we will be able to capture our planet's energy. कर ही रहे हैं हम लोग, लाइक कोल, नेचुरल गैस ये हम यूज कर रहे हैं, धीरे धीरे विंड पावर के ऊपर भी आ गए, सोलर पावर के ऊपर आ गए, धीरे धीरे हम लोगों ने क्या किया, अपने प्लेनेट की एनर्जी जो है वो कैप्चर करनी स्टार्ट करती है, है ना। तो इस तरह से we will move it. Type two is Dyson sphere, बिल्कुल जी बिल्कुल, लोग देखते हैं यहाँ पे खतरनाक साइंस देख रहे हैं। Type two is Dyson sphere, when you will be able to अपने सन के आसपास की एनर्जी जो है वो हम लोग यूज कर पाएंगे। किस तरह से यूज करेंगे, by building a structure outside it, इस तरह के इसका स्ट्रक्चर बनाएंगे, इसको हम लोग डाइसन स्फीयर बोलते हैं बेसिकली, बट वो नहीं सुनना अपने को, वो हम लोग कभी और इमेजिनेशन करेंगे, ठीक है। इतना ही बहुत है। ये देखो अभी कुछ पैंतालीस सौ लाइट ईयर दूर ऐसा कुछ स्टार जो है वो फटा है, ठीक है, बहुत बड़ा मैसिव स्टार फटा जिसके कारण इस तरह का सुपरनोवा एक्सप्लोजन हुआ, जिसकी लाइट हमें आज दिख रही है, ठीक है। साढ़े चार हजार लाइट ईयर्स अवे हुआ है। लाइट ईयर का मतलब क्या होता है, लाइट ईयर का मतलब है कि लाइट जो है ये बेसिकली डिस्टेंस का यूनिट है बॉस, है ना। लाइट को एक साल में लाइट कितना ट्रेवल करती है एक डिस्टेंस से बी डिस्टेंस के बीच में, इसको हम लोग लाइट ईयर बोलते हैं। एक साल में लाइट कितना ट्रेवल कर सकते हैं, और लाइट बहुत फास्ट ट्रेवल करती है। सन की लाइट यहां पे पहुंचने के लिए सिर्फ आठ मिनट लेती है, ठीक है, very very fast, light speed is like very very fast, ठीक है, three into ten raise to power eight metre per second ऐसे कुछ स्पीड, ठीक है। तो बहुत ज्यादा फास्ट ट्रेवल करती है। एक साल में जितना लाइट ट्रेवल करेगी उसको हम एक लाइट ईयर बोलते हैं। 4500 लाइट ईयर दूर एक स्टार फटा है, उसकी लाइट हम पे आज पहुंच रही है। इसका मतलब है कब कब फटा होगा? वो 4500 लाइट ईयर पहले फटा होगा, सॉरी 4500 साल पहले फटा होगा। समझ रहे हो बात को? हमें वो दिख तो रहा है कि आज हो रहा है, बट एक्चुअली कब हुआ? 4500 साल पहले। नहीं लगा पता है ना? तो मतलब ब्रह्मांड की कई इस तरह की चीजें जो हम लोग which is out of our sorts, ठीक है। Anyways last thing, closest to our star, closest star कौन सा हमारे सोलर सिस्टम का? That is Proxima Centauri. ये जो है क्लोजेस्ट स्टार है हमारा, 4.2 लाइट ईयर्स अवे है। This is Proxima Centauri. It's a red dwarf. Can you see red dwarf? लाल दिख रहा है ना, it's a red dwarf. And बाकी जो है उसके बाद कौन सा अल्फा सेंचुरी बी है एंड अल्फा सेंचुरी ए है। They are normal star, ठीक है, अंडरस्टूड। चार लाइट ईयर दूर है, चार लाइट ईयर मींस अगर हम लाइट की स्पीड से चले तो हमें चार साल लगेंगे यहाँ पे पहुंचने के लिए। अभी इतनी हमारे पास टेक्नोलॉजी नहीं है, ठीक है। तो अभी हम लोग मार्स में पहुंच जाए वही बड़ी बात है। Anyways, so next part of it is solar system which we will be doing tomorrow, and कल जो है हम इसको खत्म करेंगे। ओके, सो लेते हैं क्वेश्चंस। हाँ भाई, किसी के पास क्वेश्चन है तो पूछो, अपने अपने पास पाँच सात मिनट पड़े हैं। You have any questions, go for it. हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल जी। एनी क्वेश्चंस गाइस, कोई डाउट है निकलो। बिल्कुल जी, चंद्रशेखर ने दिया था neutron star. Hey sir this neutron, yes see भाई, ये जो व्हाइट ड्वार्फ है ये धीरे धीरे डिके करेगा। व्हाइट ड्वार्फ धीरे धीरे इसकी हीट खत्म होगी and then it will be nothing but a rock का टुकड़ा, ठीक है जी। सिम बट जो आपका न्यूट्रॉन स्टार है, this is nothing but neutron, this is nothing but radiations. Eventually ये जो है क्या करेगा, कंटिन्यूसली जो है रोटेट करता रहेगा and it will radiate lot of radiation. धीरे धीरे जो है और ज्यादा डिके होगा, ठीक है। Similarly with the black hole, black hole भी क्या होगा, विद टाइम डिके होते रहेंगे बिकॉज बहुत ज्यादा एनर्जी जो है रेडिएट करते हैं। एनीथिंग, एनी डाउट भाई, कुछ आपके मन में आ रहा हो तो भी बताओ। नहीं, चलो anyway, so this is basically the introduction only. अभी जो है कल से जो अपना मेन काम स्टार्ट होगा, where will be talking about planets, asteroids and ये सारी चीजों के बारे में बात करेंगे। यहाँ से जो है आपका एग्जाम रिलेटेड एस्पेक्ट जो है वो स्टार्ट करेंगे हम लोग। Exam related aspect will be starting from tomorrow onwards. आज के क्वेश्चन में मैक्सिमम जो है आपको पूछ सकते हैं कि भाई स्टार का कलर क्या डोनेट करता है, ठीक है जी। Chandrasekhar limit is something that can be asked. Rest of it was more philosophical debate where we were not philosophical debate but philosophical lecture, जहाँ पे हम लोग जस्ट अंडरस्टैंड करने की कोशिश कर रहे हैं कि यूनिवर्स की जो अंडरपिनिंग्स हैं वो किस तरह की हैं, ठीक है नहीं। यूनिवर्स बेसिकली एक ब्रॉड आपके पास डायमेंशन होनी चाहिए that will help you build a bigger picture, एक बड़ा पिक्चर बनाने में आपको मदद करेगा, ठीक है कि नहीं। सो, मेरी तरफ से बाय बाय है। इन केस सर जो जैप ये पूछ रहे सर जो जापानीज साइंटिस्ट बताए हैं, नहीं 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 एंशिएंट साइंटिस्ट, सॉरी जापानीज पढ़ रहा हूँ मैं, एंशिएंट साइंटिस्ट भाई नहीं, ये जो साइंटिफिक नेम्स है याद नहीं करने हैं, this was just to build a story. ऐसे हजारों नाम हैं और भी याद करने को, अगर याद करने पे आए तो नहीं करने, जो नाम याद करने होंगे वो मैं आपको बताता रहूंगा, ठीक है कि नहीं। जो नाम याद करने होंगे वो मैं बताता रहूंगा। इसमें सिर्फ एक ही नाम याद करने का था इस पीपीटी में, वो था एराटोस्थनीज, जो मैंने आपको बताया ही नहीं, ठीक है, ठीक है कि नहीं। एक ही नाम था याद करने के लिए, वो था एराटोस्थनीज, वो मैंने आपको बताया नहीं क्योंकि जब हम अर्थ स्टार्ट करेंगे तब हम एराटोस्थनीज के बारे में बात करेंगे, ठीक है कि नहीं। Geography जो एक डिसिप्लिन जो हम आज पढ़ रहे हैं, ये शब्द जो है एराटोस्थनीज के मुंह से निकला था। इन्होंने एक किताब लिखी थी कॉल्ड एज ज्योग्राफिका, वहां से जो है ये डिसिप्लिन का स्टार्ट हुआ है Geography, ठीक है जी। और ये एरिस्टार्कस के कंटेम्प्ररी थे। अब एरिस्टार्कस कौन था? एरिस्टार्कस जिसने हीलियोसेंट्रिक थ्योरी जो है कंपाउंड करी, ठीक है, प्रोपाउंड करी, वो जो है एरिस्टार्कस थे। तो मतलब वो बताना था मैंने आपको, बट मैंने बताया नहीं, कॉम्प्लेक्स हो जाता जरा, ठीक है guys. So I hope that is it for today. Doubt है तो कोई पूछ लो जी, नहीं तो मेरी तरफ से तो बंद ही है।